Hare Krishna. तो श्रीमद् भागवत के कथा के प्रथम दिन Srinathji Prabhu को याद करते हुए हम लोग इस कथा का आरंभ करेंगे। जैसे आप लोग सब परिचित हैं कि Srinathji Prabhu Srila Prabhupada जी के कृपा पात्र शिक्षा शिष्य रहे और परम पूज्य राधानाथ महाराज हमेशा मुझे बताते हैं कि Srinathji Prabhu got more association of Prabhupada than me, so how can I be his guru. तो Srinathji Prabhu के बड़े ही रंगीन व्यक्तित्व में एक विचित्र पहलू थी कि वो श्रीमद् भागवत, पुराण, उपनिषद इत्यादि सभी ग्रंथों में बहुत गहन रुचि रखते थे। केवल सामान्य पढ़ लेना उनके लिए पर्याप्त नहीं था। वो पहले से पीएचडी तो थे ही, लेकिन शास्त्र में भी उस समय वो मौका मिलता तो कर देते थे। तो अलग-अलग उपनिषदों से कलयुग का मूल स्रोत सार, कली संतरण उपनिषद, उसके ऊपर उन्होंने एक बड़ा सुंदर पुस्तिका निकाली। और वैसे बहुत बार उनके क्लासेस में अगर आप सुनो तो अलग-अलग पहलू से वो वर्णन करते थे और ऐसे ऐसी टीका अलग-अलग आचार्यों के लेके आते थे कि चौपाटी के बड़े-बड़े पंडित ब्रह्मचारी भी भ्रमित हो जाते। और रामायण का उनका फेवरेट था कैकेयी is from Russia. <laughs> तो मैंने कहा ये कहाँ से आया? तो कहा कैकेयी मतलब जो कॉकेशिया से है, कॉकेशिया मतलब यूरोप रशिया एरिया का है ना, वहाँ से कैकेय प्रदेश और वहाँ से आई कैकेयी, इसलिए रशियन लोगों से सावधान रहना बोलते थे। <laughs> तो हम लोग का 1998 में जो कथा हुआ उस समय महाराज के कमरे में चर्चा हो रही थी कि कथा कौन करेगा। मैं तो नहीं था उस समय, लेकिन Srinathji Prabhu और पहले राधा गोपीनाथ प्रभु को बोले, फिर राधा गोपीनाथ प्रभु बोले कि नहीं, मैं भागवत पे इतना विस्तृत रूप से नहीं बोलना चाहूँगा, अभी तो मैं गीता कोर्स कर रहा हूँ, 6 सेशन कोर्स वगैरह। तो फिर कुछ काफ़ी चर्चा होने के बाद फिर श्रीनाथ जी प्रभु और मैथिली माता जी मेरे पास आए और बोले कि महाराज से हमने चर्चा कर ली है, आप ही इसके ऊपर करने वाले हो। तो मैंने कहा iskcon में तो भागवत सप्ताह का सिस्टम है नहीं। तो उन्होंने कहा हम सिस्टम चालू करेंगे। <laughs> फिर वो बोले मेरा काम ही है जो अभी तक नहीं हुआ उसको करना। तो फिर हम लोग उस कथा से पूर्व बैठकर योजना बनाए कि कथा का क्रम किस प्रकार होगा इत्यादि। लेकिन मूल रूप से उनकी इच्छा थी कि उनकी माताजी जो उस समय थीं वो चाहते थे कि वो कम संपूर्ण भागवत ध्यानपूर्वक सुने और उनको उनका लाभ मिले। और न केवल ये प्रथम बार iskcon चौपाटी में कथा हो रही थी भागवत सप्ताह, वो भी सात दिन का नहीं ग्यारह दिन का कराया। जो लोग उस समय उपस्थित नहीं थे शायद उनको जानकारी नहीं होगी। ग्यारह दिन, तो मैंने कहा कि प्रभु मैं तो सात दिन का भी अभी तक नहीं किया हूँ, डायरेक्ट ग्यारह पे उतार रहे हो आप। तो उन्होंने कहा नहीं नहीं, ग्यारह मतलब कंप्लीट होता है, जो ओरिजिनल होता है वो ग्यारह का होता है। तो उन्होंने फिर कोई शास्त्र का कोटेशन दिया, मुझे अभी याद नहीं आ रहा है। तो ये मैं सोच रहा था कि इतने प्रवीण पंडित तो आप ही आप ही कथा कर दो। <laughs> लेकिन उनके मन में बड़ी इच्छा थी कि कहते थे कि हमारे समाज में बहुत सारे लोग कथा करवाते हैं लेकिन मृत्यु होने के पश्चात, लेकिन हम चाहते हैं कि कथा हो जब वो व्यक्ति हो और वो श्रवण कर सके, जैसे परीक्षित महाराज ने सुना। तो आज इन सभी स्मृतियों के बौछार में अपने मन को, अपनी स्मरण शक्ति को स्नान कराते हुए हम श्रीमद् भागवत के ये सात दिन के सत्र में कथा प्रारंभ करने का प्रयास करेंगे। यहाँ पर बड़े-बड़े वरिष्ठ वैष्णव बैठे हैं, हमारी माताजी तो हैं ही, मैथिली माताजी तो माता, नानी माँ, दादी माँ सबके बराबर हैं, और केशव प्रभु और उनका परिवार, चैतन्य प्रभु उनका परिवार, जो कि iskcon चौपाटी मंदिर के स्तंभ के समान रहे हैं, आधारशिला रहे हैं। और जो कुछ भी राधानाथ महाराज ने अपना स्वप्न आज साकार किया है, तो Srinathji Prabhu और इन सभी के परिवारों के, कृष्णचंद्र प्रभु, राधा गिरधारी प्रभु इत्यादि के मूल सपोर्ट के कारण ही ये हो पाया। और पिछले सप्ताह ही मैं महाराज से फ़ोन पे बात किया और कहा कि मैं कथा आरंभ कर रहा हूँ और मैं निवेदन करता हूँ कि आप भी कुछ Srinathji Prabhu के स्मरण में कुछ एक संदेश भेजिए, तो हम लोग हो सकता है आने वाले दिनों में एक दिन महाराज जी का संदेश आपके सामने प्रस्तुत करेंगे on the occasion of this Bhagavad Katha. फिर हमारे महाप्रभु प्रभु के घर पर तो हम पुलाव कड़ी गुलाब जामुन खाकर डिवोटी बने। फ्राइडे खार रोड और रोहिणी नंदन प्रभु और मदन मोहन प्रभु के होटल में महाराज का प्रोग्राम, वो मेरा पहला सत्संग प्रोग्राम चौपाटी मंदिर के आसपास का था। और इन्होंने अपना पूरा होटल के सारे टेबल चेयर बाहर कर दिए थे और अंदर प्रोग्राम कराया महाराज का। महाराज ने लेक्चर के स्टार्टिंग में बोला, आज का शाम का सत्संग बड़ा महंगा सत्संग है, क्योंकि सोचो शाम का गल्ला कितना होता है, सब डोनेशन में दे दिया इन्होंने, तो इसलिए सब लोग ध्यान से सुनिए। तो आप सभी के आशीर्वाद से श्रील प्रभुपाद जी ने जो कुछ भी भागवत पर कुछ चर्चा की, टीका की, उसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। आने वाले सात दिनों में हम लोगों ने कुछ मैथिली प्रिया माता जी, उनका कुछ निवेदन था कि कुछ विषयों को लेने का, तो ये संपूर्ण सात दिन के कथा का शीर्षक है भक्ति भाव। भगवान श्री कृष्ण कैसे अपने भक्तों के साथ प्रेम का आदान प्रदान करते हैं और उस आदान प्रदान को हम कैसे समझ सकते हैं। और प्रथम दिन भगवान श्री कृष्ण और पांडवों के बीच किस तरह का स्नेह का बंधन था। कल कुंती महारानी और भीष्मदेव की स्तुति, तत्पश्चात वसुदेव और देवकी ने किस प्रकार भगवान श्री कृष्ण के प्रति भक्ति समर्पित की, जिसके परिणाम स्वरूप भगवान श्री कृष्ण उनके पुत्र के रूप में प्रकट होने का निश्चय करते हैं। तत्पश्चात यशोदा माई कृष्ण और नंद महाराज के साथ कृष्ण का आदान प्रदान, रविवार के दिन ब्रज की बाल लीलाओं के ऊपर चर्चा, और तत्पश्चात भगवान श्री कृष्ण ने सभी ब्रजवासियों के साथ समवेत और देवताओं के साथ इंद्र देवता के साथ आदान प्रदान किया गोवर्धन लीला के माध्यम से।
फिर उसके अंतिम दो दिन में हम द्वारका की कुछ लीला चर्चा करेंगे, रुक्मिणी हरण, रुक्मिणी विवाह और सुदामा जी का चरित्र। तो ये हर कथा में भगवान श्री कृष्ण का अपने किसी विशेष भक्त के साथ प्रेममय आदान प्रदान और भक्ति का वैशिष्ट्य और वैभव परिचय हम करने का प्रयास करेंगे। तो आइए हम लोग कथा आरंभ करते हैं। आप सभी के लिए प्रतिदिन हम लोग इस प्रकार एक छोटी सी पुस्तिका देंगे, आप लोग आते समय एंट्रेंस पे ले लीजिए। और इसमें कुछ उस दिन के विषय से संबंधित श्लोक होंगे जो हम लोग, जिसके ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे। और प्रतिदिन का जो सत्र है उसमें आठ मूल विषय होंगे, एट टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, और उस सब टॉपिक्स के अंतर्गत ये सारे श्लोक होंगे। कोई भी पार्टी में आप जाते हो तो आपको रिटर्न गिफ्ट मिलता है, तो हमने सोचा BHAGAVAD KATHA में रिटर्न गिफ्ट इससे अच्छा कोई और हो सकता है क्या? भागवत में आए हैं तो रिटर्न गिफ्ट भी भागवत ही लेके जाइए। हरि बोल। तो मैं ये श्लोक पढ़ूंगा और आप लोग सभी इसके पीछे बोलिए कि पहला जो शीर्षक है वो कैसे श्रीमद् भागवत संपूर्ण वेदों का मूल सार है। और सर्वप्रथम भागवत महात्म्य पे हम चर्चा करेंगे कि कैसे श्रीमद् भागवत ग्रंथ क्या है, इसकी महिमा क्या है, इसका वैशिष्ट्य क्या है, इसकी शक्ति क्या है और ये वास्तव में है क्या। तो ये प्रथम श्लोक गरुड़ पुराण का बड़ा ही महत्वपूर्ण और बड़ा ही विशेष श्लोक है, जिसमें श्रीमद् भागवत को वेदांत सूत्र के सार के रूप में वर्णन किया गया है, गायत्री का भाष्य वर्णन किया गया है और कहा गया है कि इस श्रीमद् भागवत में अठारह हजार श्लोक हैं और ऐसे अठारह हजार श्लोक वाले ग्रंथ का नाम श्रीमद् भागवत है। तो ये गरुड़ पुराण में इसका वर्णन है। अर्थोयम ब्रह्म सूत्राणाम भारतार्थ विनिर्णय गायत्री भाष्य रूपो सह वेदार्थ परिब्रह्मितः ग्रंथो अष्टदश साहस्र श्रीमद्भागवताभिधः।
तो ये श्रीमद् भागवत वास्तव में वेदांत सूत्र का मूल सार है। जगत में बड़े-बड़े वैज्ञानिक इस बात का निर्णय करने का प्रयास कर रहे हैं कि जीवन का लक्ष्य क्या है, सृष्टि का मूल कारण क्या है, और इस कारण को खोजते हुए विविध प्रकार के आविष्कार करते जा रहे हैं। 1997 में एक और एक बहुत बढ़िया घटना घटी थी। Srinathji Prabhu से संबंधित ये भी कह सकता हूँ कि भक्ति वेदांत इंस्टीट्यूट बी आई, आप लोगों ने सुना होगा। भक्ति वेदांत इंस्टीट्यूट जो कि श्रील प्रभुपाद के iskcon में वैज्ञानिक प्रक्रिया से कृष्ण को समझने का एक प्रयास, trying to understand Krishna consciousness through scientific method, उसका नाम है बी आई, भक्ति वेदांत इंस्टीट्यूट। और ये श्रील प्रभुपाद जी ने श्रीपाद भक्ति स्वरूप दामोदर महाराज के माध्यम से इसको आरंभ किया। और लॉस एंजलिस में, बर्कली में इसका एक हेडक्वार्टर्स है और इसका एक बहुत बड़ा ऑफिस है जुहू में। और Srinathji Prabhu बी आई के भी फाउंडिंग ट्रस्टीज में से हैं। ये बात चौपाटी के कई भक्त नहीं जानते। तो भक्तिवेदांत इंस्टीट्यूट के फाउंडिंग ट्रस्टी होते हुए उन्होंने कई World Congress for Science and Religion conferences भी ऑर्गेनाइज किया और उसमें बहुत सहभाग दिया। तो हो सकता है आप में से कई लोगों को जानकारी नहीं होगी कि 1997 में कलकत्ता में एक बहुत बड़ा World Congress for Science and Religion आयोजित किया गया था, जो कि भक्ति स्वरूप दामोदर महाराज, रसराज प्रभु और कई कई iskcon के बड़े-बड़े दिग्गज वैज्ञानिक, विश्व के बड़े-बड़े नोबल लॉरेट इत्यादि को आमंत्रण देकर विज्ञान, शास्त्र, भगवान, ये तीनों का समन्वय किस प्रकार हो सकता है, इस पर चर्चा किए। और इसको कहा गया था World Congress for Synthesis of Science and Religion. तो उसमें मुझे भी निमंत्रण मिला था, तो मैं भी गया था, राधानाथ महाराज भी थे। और इतने जटिल भाषा में लोग विज्ञान, क्वांटम मैकेनिक्स इत्यादि के आधार पर चर्चाएं वहाँ कर रहे थे, जिसका विज्ञान का बैकग्राउंड नहीं होगा उसको समझ पाना बड़ा कठिन था कि चर्चा क्या हो रही है। और उसमें से एक साइंटिस्ट उठकर खड़े होकर बोले, बंगाली थे, कलकत्ता के, बोले मैं अद्वैत आचार्य का वंशज हूँ, मैं शांतिपुर का हूँ, अद्वैत आचार्य के चौथे पीढ़ी में मैं आया हूँ, चौथे पांचवें पीढ़ी में। और अद्वैत आचार्य जी भक्ति से कृष्ण का भजन किए, मैं क्वांटम मैकेनिक्स से कर रहा हूँ। और उनका प्रेजेंटेशन चल रहा था।
और उस समय iskcon के भक्तों के लिए सबसे आकर्षक बात प्रसाद ही थी, क्योंकि बाकी को कुछ समझ में नहीं आ रहा था। और प्रसाद भी इतना जोरदार था क्योंकि वैज्ञानिक को इम्प्रेस करने का प्रयास था। तो इतने भारी प्रसाद के बाद सबसे कठिन सेशन होता था पोस्ट लंच सेशन। दो से पाँच बजे के बीच कलकत्ता में साइंस सिटी ऑडिटोरियम के सारे बत्ती बुझा दिए जाते थे, केवल स्टेज पे लाइट होता था और सब्जेक्ट था क्वांटम मैकेनिक्स और सुनने वाले Hare Krishna. तो सोच सकते हैं कि कोई ज्योतिषी की आवश्यकता नहीं कि क्या होता होगा। आसपास मेरे खर्राटे की आवाज़ आती थी। लेक्चर के बाद राधानाथ महाराज मेरे पास आए, बोले तुम तो आईआईटी से, तुमको लेक्चर समझ में आ रहा होगा। अब आईआईटी का नाम ले लिया तो मैं भी कुछ बोल नहीं पाया। मैंने कहा वैसे तो काफ़ी कुछ समझ रहा हूँ, लेकिन बीच-बीच में सो जाता हूँ। महाराज ने कहा आप बड़े सौभाग्यशाली हो, मैं तो बीच-बीच में जाग रहा हूँ। ये इतना जटिल है कि कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो इसलिए विज्ञान से भगवान को समझना कितना कठिन है। उसी भगवान को बड़े प्रेम से, सुलभता से कैसे समझा जा सके, इसलिए यहाँ पर श्रीमद् भागवत का आविष्कार हुआ है। ये श्रीमद् भागवत उसी भगवान श्री कृष्ण को समझकर, आकर्षित कर अपने हृदय में बांधने का एक सुलभ मार्ग है। तो अब सनातन गोस्वामी कृष्ण लीला स्तव में श्रीमद् भागवत की स्तुति करते हैं। आइए सब लोग मेरे पीछे इसको दोहराइए। ये श्रीमद् भागवत की सबसे श्रेष्ठतम स्तुतियां मानी गई हैं, जो कि श्री चैतन्य महाप्रभु ने गोस्वामियों को संपूर्ण शास्त्रों का सारभूत निचोड़ निकालकर प्रस्तुत करने के लिए कहा। तो ये सनातन गोस्वामी का साक्षात्कार यहाँ प्रस्तुत है। सर्वशास्त्राब्धि पीयूष सर्ववेदैक सत्फल सर्वसिद्धांत रत्नाढ्य सर्वलोकैक दृक्प्रद सर्वभागवत प्राण श्रीमद्भागवत प्रभो कलिध्वान्तोदितादित्य श्रीकृष्ण परिवर्तिता परमानंद पाठाय प्रेम वर्षाकर्षादते प्रेम वर्षक्षरायते सर्वदा सर्वसेव्याय श्री कृष्णाय नमोस्तु मे। सारे शास्त्र रूपी सागर का अमृत, सारे वेदों का पका हुआ फल, सारे सिद्धांतों में मूल रत्न, सभी लोगों को दिशा देने वाला श्रीमद् भागवत सभी का प्राण, इस कली के अंधकार तम को दूर करने की शक्ति रखने वाला, श्री कृष्ण को हमारे हृदय में प्रकट करने वाला, परमानंद की प्राप्ति कराने वाला, सर्वदा सर्वसेव्याय श्री कृष्ण श्री कृष्णाय नमोस्तुते। हम सभी के द्वारा सेव्य भगवान श्री कृष्ण से अभिन्न ये श्रीमद् Bhagavatam है। ऐसे श्रीमद् भागवत के प्रति अब सनातन गोस्वामी अपनी अभिलाषा व्यक्त करते हैं कि मैं ऐसे श्रीमद् भागवत को अपने जीवन में क्या स्थान देना चाहता हूं। मदेक बंधो मत्संगिन मद्गुरो मत महाधन मत निस्तारक मद भाग्य मदानंद नमोस्तुते। असाधु साधुता दायिन अति नीचोच्चता कर हन मुंच कदाचिन्मां प्रेमना हृत्कंठयोस्फुर। ये श्रीमद् भागवत ही मेरा एकमात्र बंधु है, एकमात्र संगी है, एकमात्र गुरु है, मेरा सर्वश्रेष्ठ धन है। मत निस्तारक ये हमारा उद्धारक है, महाभाग्य है। मदानंद, हर प्रकार के जगत के आनंद उपलब्ध हैं, लेकिन श्रीमद् भागवत के पठन और श्रवण में जो आनंद प्राप्य है ये इस जगत के तीनों लोकों में कहीं प्राप्य नहीं। असाधु साधुता दाइन, जिस व्यक्ति के अंदर चरित्रहीनता हो उसको चरित्रवान बना दे। अति नीच उच्चत आकर, जो नीच हो उसको श्रेष्ठ बना दे। हा न मुंच कदाचिन माम प्रेमना हृत कंठयोस्फुरा। क्षण मात्र श्रीमद् भागवत के श्रवण, संपर्क, पठन इत्यादि के माध्यम से ये श्रीमद् भागवत से उत्प्रेरित कृष्ण प्रेम हमारे हृदय में, हमारे कंठ में उत्पन्न होता है। ऐसे श्रीमद् भागवत के चरण कमलों में बारंबार प्रणाम करते हुए प्रार्थना करते हैं कि वो अपने ही अर्थ को हमारे हृदय, हमारी वाणी और श्रोताओं के हृदय में भी विस्फुरित करने का विशेष कृपा बरसाए। तो इसलिए श्रील प्रभुपाद जी जब श्रीमद् भागवत की टीका किए तो कई लोगों को लगता है कि प्रभुपाद जी ने विश्व भर में बहुत बड़े बड़े मंदिर बनाए, रेस्टोरेंट खोले, फार्म कम्युनिटीज निर्माण किए, लेकिन जो श्रीला प्रभुपाद जी ने श्रीमद् भागवत की रचना की, उस रचना के अंदर कितना कष्ट हुआ उसको समझना आवश्यक है। जब बिल्डिंग बनता है तो हम समझते हैं कि हाँ, बिल्डिंग बनाने में सीमेंट, स्टील इत्यादि का प्रयोग होता है, लेकिन श्रीमद् भागवत का परपोर्ट्स या टीका देने के अंतर्गत पांच तत्व होते हैं। तो जब टीकाकार टीका करता है तो उस टीका के अंदर पांच तत्व होते हैं। और श्रील प्रभुपाद जी ये टीका दिए रात्रि के बारह से सुबह के पाँच छः बजे के बीच। सोचिए, रात्रि के समय अगर कोई जगाकर हमको कहेगा कि कुछ भागवत पे लिखो, भले हम लोग लिख डालेंगे लेकिन पढ़ने योग्य नहीं होगा। तो रात्रि के बारह बजे प्रभुपाद जी क्या लिखते थे? तो सर्वप्रथम कोई भी जब श्लोक भागवत का आता है, सबसे पहले टीकाकार का कार्य होता है कि उसका संधि विच्छेद करे। अब लंबे लंबे श्लोक हैं, सबसे पहला काम होता है संधि विच्छेद, उसको विभाजन करना। दूसरा, पद तर्क उक्ति, अर्थात हर एक श्लोक के अंदर जो शब्द हैं उसको किस तरह से सजाना, उस श्लोक के अंदर क्या उसका अर्थ हो सकता है और उसके अनुसार उसको सटीक ढंग से प्रस्तुत करना। तीसरा, वाक्य योजना, उसको सही दिशा में पहला शब्द कौन सा आएगा, दूसरा शब्द कौन सा आएगा, तीसरा शब्द कौन सा आएगा, उस श्लोक को फिर घुमाकर सही वाक्य में प्रस्तुत करना। चौथा, विग्रह। विग्रह अर्थात जितने जटिल अर्थ हैं उन जटिल अर्थों को सरल रूप में प्रस्तुत करना। और तब जाकर पांचवा है तर्क। तर्क का अर्थ होता है कि आचार्यों ने जो टीका की उन सभी आचार्यों के टीकाओं को लेते हुए उसके विपरीत कोई अगर मत प्रस्तुत करे, उसको किस तरह से हम काट सकते हैं, तोड़ सकते हैं, लॉजिक, रीजन वो देते हुए तर्क। तो ये पांच तत्वों के साथ श्रील प्रभुपाद जी ने अपने सुंदर श्रीमद् भागवत को प्रथम बार अंग्रेजी भाषा में विश्व के सामने प्रस्तुत किया। वासुघोष ने लिखा है, यदि गौर न होइतो तबे की होइतो केमन धरिताम गे, राधार महिमा प्रेम रस सीमा जगत जाना तके। अगर महाप्रभु नहीं होते तो राधा रानी की महिमा और ब्रज की महिमा कौन समझ पाता। लेकिन मेरा दावा यह है, यदि श्रीला प्रभुपाद न होइतो तबे की होइतो। अगर प्रभुपाद नहीं होते तो श्रीमद् भागवत के अर्थ Sanskrit में ही छुपे होते, क्योंकि प्रभुपाद जी ने 1966 में अमेरिका में जाकर जब तक श्रीमद् भागवत का वैश्विक प्रकाशन आरंभ नहीं किया, ये श्रीमद् भागवत का ज्ञान 5000 वर्षों से केवल Sanskrit भाषा में ही गोपनीय ढंग से सुप्त था, छिपा हुआ था। उसको निकालने की शक्ति किसी के अंदर नहीं हुई। तो शांतिपुर में प्रभुपाद जी उन्नीस सौ बासठ तिरसठ में गए और वहां पर जाकर संन्यास के बाद अद्वैत आचार्य का आशीर्वाद लेने गए पाश्चात्य देश में जाने के लिए। तो उस समय प्रभुपाद जी ने जब विचार किया कि क्या करें, तो कृपा करके आप आशीर्वाद दीजिए। तो जब आशीर्वाद देने लगे तो उनके एक गुरु भाई उनके पास आकर कहने लगे कि देखिए, हमने सुना है कि आप अमेरिका जा रहे हो। तो प्रभुपाद जी ने उत्तर दिया, मैं अमेरिका नहीं जा रहा हूं, श्रीमद् Bhagavatam अमेरिका जा रहा है, मैं श्रीमद् भागवत के साथ जा रहा हूं उनका सेवक बनकर। तो ये प्रभुपाद जी का भाव था। तो इसलिए यहाँ पर श्रील प्रभुपाद जी ने जो पाश्चात्य देश में जाकर श्रीमद् भागवत प्रस्तुत किया, ये श्रीमद् भागवत वास्तव में संपूर्ण विश्व के लिए एक बहुत बड़ा दीपक बन के रह गया है। और आप लोगों को जानकर आनंद होगा कि पिछले 50 वर्ष में iskcon के भक्तों ने पूरे विश्व भर में लगभग 50 करोड़ प्रभुपाद जी के ग्रंथों का वितरण कर दिया है।
ये श्रील प्रभुपाद जी की कृपा का परिणाम है। तो अब हम लोग श्रीमद् भागवत का ये परिचय देने के पश्चात आगे बढ़ते हैं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। जन्माद्यस्य यतोऽन्वयादितरतश्चार्थेष्वभिज्ञस्वराट्। तेने ब्रह्महृदायादिकवये मुह्यन्ति यत्सूरय। तेजो वारिमृदां यथा विनिमयो यत्र त्रिसर्गो मृषा। धाम्ना स्वेन सदा निरस्तकुहकं सत्यं परं धीमहि। तो भगवान श्री कृष्ण को इस श्लोक में पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान के रूप में प्रस्तुत किया गया है। परम सत्य जो इस जगत से परे हैं, Krishna as the absolute truth, जो कि इस जगत के हर तत्व से परे अपने दिव्य जगत में उपस्थित कृष्ण सभी ऊर्जाओं के स्रोत। अर्थात इस जगत में कोई भी परिवर्तन हो लेकिन कृष्ण की लीलाएं चलती रहेंगी। सामान्य धर्म में और वैष्णव धर्म में अंतर क्या है? कई कई लोग धार्मिक प्रवृत्ति के हैं, मंदिरों में जाते हैं, पूजा करते हैं, माथा टेकते हैं। इन सभी के हृदय में एक भाव है कि भगवान मेरे लिए क्या करे। लेकिन वैष्णव धर्म का वैशिष्ट्य यह है कि भगवान का अपना एक जीवन है गोलोक में, जो इस जड़ जगत से भिन्न है। Krishna has his own life in the spiritual world. ये भगवान के गोलोक की लीला का वर्णन, ये वैष्णव धर्म का और श्रीमद् भागवत का सार तत्व है। अर्थात इस भौतिक जगत में हम लोग हैं, हाँ भगवान की उपस्थिति है, लेकिन मूल कृष्ण गोलोक में अपनी लीला रचा रहे हैं। ये भगवान श्री कृष्ण की विशेषता है। प्रभुपाद जी एक मॉर्निंग वॉक पर थे मॉर्निंग वॉक पे अपने कुछ भक्तों से प्रभुपाद जी ने चर्चा की, प्रश्न किया, Why is Krishna the supreme personality of Godhead? Krishna पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान क्यों है? तो एक भक्त ने कहा, प्रभुपाद जी क्योंकि गीता में कहा है। तो प्रभुपाद ने कहा, अरे Gita is only a book. तो किसी ने कहा, प्रभुपाद जी आप कहते हो। प्रभुपाद ने कहा, मैं तो बूढ़ा व्यक्ति हूं, कुछ भी बोलता रहता हूं। तो फिर भक्तों ने कहा, फिर हमको तो पता नहीं। तो प्रभुपाद ने कहा, क्योंकि जब आप हरिनाम लेते हो, कृष्ण का नाम लेते हो, तो कृष्ण के नाम से आपके हृदय के अंदर एक परिवर्तन होता है, एक अनुभव होता है। और जब भक्ति का आप अनुभव करते हो, समझ सकते हो हाँ कृष्ण है, इसलिए वो पूर्ण पुरुषोत्तम है। तो फिर दो साल पश्चात प्रभुपाद जी फिलाडेल्फिया में थे। हमारे केशव प्रभु वहीं के आसपास पढ़ाई किए। तो प्रभुपाद जी मॉर्निंग वॉक पर थे वहाँ, और फिर अचानक उसी मॉर्निंग वॉक पर प्रभुपाद जी ने फिर प्रश्न किया, Why is Krishna the supreme personality of Godhead? तो सभी भक्त लोग एक दूसरे का चेहरा देखने लगे। एक भक्त था जो पिछले मॉर्निंग वॉक पर था, तो उसको लगा अरे मुझे तो उत्तर पता है। तो तुरंत कहता है, प्रभुपाद जी क्योंकि जब हम जप करते हैं तो कृष्ण की अनुभूति होती है, भक्ति का अनुभव करते हैं, तब समझ सकते हैं कि हाँ कृष्ण है। प्रभुपाद ने कहा नहीं, क्योंकि गीता में कहा है। <laughs> फिर प्रभुपाद जी ये कह रहे थे कि हमारे मार्ग में गुरु, साधु और शास्त्र तीनों का समन्वय आवश्यक है। There has to be harmony between guru, sadhu and shastra. तो इसको लेकर आगे ये शास्त्र भागवत क्या है, इसका वर्णन आया है दूसरे श्लोक में। ये प्रथम तीन श्लोक भागवत के सबसे महत्वपूर्ण श्लोकों में है। धर्मः प्रोज्झित कैतवत्र परमो निर्मत्सराणां सताम्। वेद्यं वास्तवमत्र वस्तु शिवदं तापत्रयोन्मूलनम्। श्रीमद्भागवते महामुनिकृते किं वा परैरीश्वर। सद्यो हृदि अवरुध्यतेऽत्र कृतिभिः शुश्रूषुभिः तत्क्षणात्।
ये श्रीमद् भागवत अति निर्मल है। निर्मत्सराणाम सताम द्वेष विहीन हृदय के द्वारा ही जाना जा सकता है। Envy free heart only can understand the Bhagavat. वेद्यम वास्तवमत्र वस्तु शिवदम तापत्रयोन्मूलनम। ये परम सत्य का वर्णन करता है और श्रीमद् भागवत के पठन और श्रवण से त्रिविध ताप से हम मुक्त हो सकते हैं। We can be freed from the three miseries, आदिदैविक, आदिभौतिक, आध्यात्मिक क्लेश। श्रीमद् भागवते महामुनि कृत, इसको महामुनि वेदव्यास जी ने प्रस्तुत किया है। किंवा परैरीश्वर, अन्य उनके सभी शास्त्रों को पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। सद्यो हृदय, क्योंकि श्रीमद् भागवत के पठन और श्रवण करने मात्र से भगवान श्री कृष्ण हमारे हृदय में पूरी तरह हस्तगत हो जाते हैं, बद्ध हो जाते हैं, बंदी बन जाते हैं। शुश्रूषु भी तत्क्षणात्। श्रीमद् भागवत सुनने वाला जो आरंभिक हो या बहुत ही प्रगतिशील भक्त हो, दोनों श्रेणी के लोग श्रीमद् भागवत का लाभ प्राप्त करते हैं। इसलिए जैसे हम लोग घर पर भागते हुए चूहे को पकड़ते हैं तो चूहे को पकड़ने के लिए पिंजरा बनाते हैं, तो पिंजरे में चूहा पकड़ा जाता है। वैसे कृष्ण को हृदय में पकड़ना हो उसके लिए पिंजरा है भागवत। तो कहने का तात्पर्य यह है, सद्यो हृदय अवरुध्यते, जो अवरुध्यते शब्द का प्रयोग हुआ है उसका अर्थ है पकड़े जाना। कृष्ण आपके हृदय में पकड़े जाएंगे पिंजड़े की तरह। केवल भागवत को सुनो, श्रवण करो, पठन करो, उसके संपर्क मात्र में आने से। और किंवा परैरीश्वर, और किसी वस्तु की आवश्यकता नहीं, क्योंकि आप लोग सभी जीवन में क्या खोज रहे हो? संतोष, सुख, शांति। संतोष, सुख और शांति, ये तीनों प्रचुर मात्रा में कूट कूट कर श्रीमद् भागवत के हर श्लोक और हर पृष्ठ और हर कथा के अंदर सिप्त है और उससे प्रकट होता है। इसलिए ये श्रीमद् भागवत संतोष का मूल सूत्र है। कई वर्ष पूर्व राधानाथ महाराज कुछ हम ब्रह्मचारियों के साथ चर्चा कर रहे थे, आश्रम में बैठे थे। एक वो जमाना था जब महाराज आश्रम में बैठा करते थे।
यहाँ पर कई पुराने ज़माने के भक्त लोग अभी भी पुराने दिन याद करते हैं, तो ऐसे कुछ भूले बिसरे कथा को मैं याद करवा रहा हूँ। तो हम लोग बैठे हुए थे और महाराज कह रहे थे कि देखिए कृष्ण भक्ति में सब कुछ है, कहीं जाने की आवश्यकता। हम लोग सब जवान थे, जस्ट ज्वाइन हुए थे, तो महाराज भी बीच बीच में आके डोज देते रहते थे कि कुछ मिस मत करो, बाहर जो कुछ भी छोड़ के आए हो यहाँ पर भी सब कुछ है, कृष्ण भक्ति का संतोष है। तो वहाँ पर महाराज ने कहा देखो हमारे जो मेन थ्री डीटीज हैं वो क्या हैं, मदन गोपाल अर्थात मदन मोहन, तो मदन गोपाल प्रभु बैठे थे, बोले देखो मदन गोपाल है। अविधेय मूर्ति गोविंद, देखो प्रयोजन मूर्ति गोपीनाथ, गोपीनाथ प्रभु है कि नहीं। तीनों मूर्ति हैं जो ब्रज के सबसे आराध्य, और ब्रज का सबसे पूजनीय स्थान क्या है? राधा कुंड। ये देखो बैठा है राधा कुंड दास। और राधा कुंड को और ब्रज को किसने प्रस्तुत किया? गौरांगा, ये बैठा है, मैं वहां था। फिर उन्होंने गौरांग को, उनकी भक्ति किसने प्रकाशित की? नित्यानंद। एक हमारे ब्रह्मचारी नित्यानंद प्रभु उस समय थे, उनको दिया। फिर बोले गौरांग और नित्यानंद प्रभु, उनका मिशन क्या था? संकीर्तन। बोले संकीर्तन प्रभु बैठे। और महाप्रभु ने इस संकीर्तन को समझने के लिए क्या प्रस्तुत किया? शिक्षाष्टकम। बोले शिक्षाष्टकम दास भी वहीं बैठा था। बोले जो खोज रहे हो सब कुछ यहीं पर है, और कहाँ जाने की आवश्यकता है। तो वैसे ही यहाँ पर श्रीमद् भागवत में वर्णन किया गया है, व्यासदेव जी ने बहुत से ग्रंथ लिखे, लेकिन एक श्रीमद् भागवत आप समझ गए तो फिर अन्य किसी ग्रंथ के पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। किंवा परैर ईश्वर। तो इसलिए इसको संपूर्ण वेदों का सार बताया गया है अगले श्लोक में। निगम कल्पतरोर्गलितं फलम शुकमुखात् अमृतद्रव संयुतम पिबत Bhagavatam रसमालयम मुहुरहो रसिका भुवि भावुका। ये श्रीमद् भागवत को वेद रूपी वृक्ष का पका हुआ फल शुकदेव गोस्वामी के मुखारविंद से निकला हुआ अमृत से पूर्ण इस पिबत Bhagavatam रसमालयम, इस भागवत का रसपान कीजिए अपने श्रवण इंद्रियों से बारंबार। मुहुर अहो रसिका भुवि बाहु का, बारंबार इसको रसपान कीजिए, क्योंकि इसके अंदर क्या है? कृष्ण तत्व, भक्ति तत्व, प्रेम तत्व सार, भाव तत्व, रस तत्व, लीला तत्व आर। तो इसमें हर प्रकार का तत्व उपस्थित है। केवल इस श्रीमद् भागवत के श्रवण करने मात्र से हृदय की सारी इच्छाएं पूर्ण हो जाएंगी। ये श्रीमद् भागवत इतना शक्तिशाली ग्रंथ है। अब परिचय आ रहा है कि श्रीमद् भागवत कौन से परिवेश में प्रस्तुत किया गया। What was the context in which the Bhagavatam was spoken. तो ये आरंभ हुआ है प्रथम स्कंद के चौथे श्लोक से। नैमिषारण्य में हम लोग जा रहे हैं, जहां शौनकादि ऋषिगण सूत गोस्वामी के सामने प्रस्तुत कर रहे हैं कई प्रश्न। नैमिषे अनिमिष क्षेत्रे ऋषयः शौनकादयः सत्रं स्वर्गाय लोकाय सहस्र सममासत। तो सहस्त्र वर्षों के लिए ये यज्ञ आरंभ हुआ था। ऋषियों ने आरंभ किया ये यज्ञ और लोक कल्याण हेतु इन्होंने ये यज्ञ आरंभ किया है। और अब ये सारे ऋषि मुनिगण मिलकर शौनक ऋषि के माध्यम से प्रस्तुत कर रहे हैं सूत गोस्वामी के समक्ष ये प्रश्न। ऋषयः ऊचुः त्वया खलु पुराणानि सेतिहासानि चानघ आख्यातान्यपि अधीतानि धर्मशास्त्राणि यान्युत यानि वेदविदां श्रेष्ठो भगवान् बादरायण अन्ये च मुनयः सूत परावरविदो विदो वेत्थ त्वं सौम्य तत्सर्वं तत्त्वतस्तत् अनुग्रहा ब्रूयुः स्निग्धस्य शिष्यस्य गुरवो गुह्यमप्युत।
श्रीमद् भागवत के कथावाचक के अंदर कौन से गुण होने चाहिए? What are the qualifications for a speaker of Shrimad Bhagavat, उसका वर्णन इसमें आया है। प्रथम, he has to be sinless, निष्पाप निष्कलंक चरित्र। अनघ शब्द का प्रयोग हुआ है, अनघ अर्थात सिनलेस। दूसरा, उन्होंने श्रीमद् भागवत को पढ़कर और सुनाकर, आख्यातानि अपि अधीतानि, आख्यातानि अपि अधीतानि मतलब स्टडी, पठन, आख्यातानि मतलब कथा, सुनाना, पढ़ाना, शिक्षा देना। जिसने श्रीमद् भागवत का श्रवण भी किया हो, पठन भी किया हो और कथा भी किया हो, सुनाया हो, धर्मशास्त्राणि और धर्मशास्त्रों का, ये दूसरा। तीसरा, जिन्होंने व्यासदेव के द्वारा दिए गए अलग-अलग मतों को पढ़ा हो, समझा हो और उन सभी फिलॉसफियों को जानकर समझकर उसका विरोध करने में सक्षम हो, वेदांत सूत्र के सार गर्भित भाव को समझ गया हो, वो परावर विदो विदु। चौथा, जिन्होंने गुरु की प्रेम से सेवा की हो, गुरुजनों और वैष्णवों को संतुष्ट कर उनका आशीर्वाद पाया हो। सौम्य शब्द का अर्थ है, ये भागवत में कई बार आएगा ये श्लोक और ये शब्द सौम्य। सौम्य शब्द का अर्थ होता है कि किसी ने अगर आदेश किया तो उसका आदेश का प्रतिकार नहीं करना, ऊंची ध्वनि में उसका प्रत्युत्तर देकर उसको नकारना नहीं, लेकिन अपने वाणी को और अपने मतों को अपने पास रखकर हम विनम्रतापूर्वक उस आदेश का पालन करने का प्रयास करें, इसको कहते हैं सौम्य। जो आवाज उठाकर स्वामी के आदेश का ही प्रतिकार करने का प्रयास करे उसको कहते हैं उग्र। तो ऐसे उग्र भाव वाला व्यक्ति भागवत के शब्दों में प्रविष्ट नहीं हो सकता। इसलिए सौम्य होना बड़ा आवश्यक है। इसलिए शास्त्र, शिक्षा, शिष्य, शिष्यत्व ये सब जुड़ा हुआ है। हमारा दैनिक परिचय, चरित्र, जीवन शैली, रहन सहन, आदान प्रदान, व्यवहार, ये सभी शास्त्र के अध्ययन, पठन, इसके निचोड़ को समझने में सहायक बनता है। It is all interconnected. You cannot separate your lifestyle from the books. तो ये सब जुड़ा हुआ है। तत्वतस्तत् अनुग्रहात, उनके आशीर्वाद से। ब्रूयुः स्निग्धस्य शिष्यस्य। स्निग्ध शब्द भी भागवत में बारंबार प्रयोग होगा। स्निग्ध शब्द का अर्थ क्या है? स्निग्ध मीन्स घी।
घी होता है ना, तो स्निग्ध का अर्थ है घी। घी की विशेषता क्या है? घी को जलाओ तो घी जलकर प्रकाश देता है। स्निग्ध अर्थात जो व्यक्ति स्वयं जलकर, दर्द उठाकर, कष्ट उठाकर अपने स्वामी को संतुष्ट करने का प्रयास करे, इसलिए Hindi में शब्द आता है स्नेह। स्नेह अर्थात हम बलिदान करें, दर्द उठाएं, कष्ट उठाएं, जिससे दूसरों को हम संतुष्ट कर सकें। एक बार हमारे, आ, एक कथा आती है, फ्लाइट पर बड़े एक प्रसिद्ध गायिका थी एम एस सुब्बलक्ष्मी। आप में से कई लोगों ने सुना होगा उनका नाम, very famous M S Subbulakshmi. उन्होंने विष्णु सहस्त्रनाम और कई कई गीतों को बहुत प्रसिद्ध किया है। वो फ्लाइट में जा रहे थे और उनके फ्लाइट में अचानक कुछ हलचल मची और टर्बुलेंस हो गया और कैप्टन ने अनाउंस कर दिया कि अब फ्लाइट का क्या होगा कोई भरोसा नहीं, बहुत भयंकर तूफानी वेदर में हम लोग फंस गए हैं मौसम में, और हम निवेदन करते हैं कि आप लोग सभी अपना सीट बेल्ट लगाकर बैठिए और प्रार्थना कीजिए। तो ये बड़ी बेचैन हो गई, परेशान हो गई और यहाँ वहाँ देखने लगी और उन्होंने देखा कि उनके बगल में जो व्यक्ति बैठा है वो बड़ा शांत मुद्रा से बैठा है, उसके मुख पर, चेहरे पर चिंता का कोई चिन्ह ही नहीं, निश्चिंत होकर आराम से बैठा है। तो ये एम एस सुब्बलक्ष्मी बहुत परेशान थी, उनका हृदय धक-धक हो रहा था। बोले यार ये तो बड़ा आनंद, आनंद से बैठा हुआ है। तो उन्होंने पूछा उसको, तुमने अनाउंसमेंट सुना क्या? तो उनको लगा शायद सुना नहीं होगा, कहते हैं ना इग्नोरेंस is bliss. तो उन्होंने कहा हाँ सुना। बोले जानते हो ना कि कुछ भी हो सकता है? बोले हाँ सुना मैंने। बोले आप चिंतित नहीं हो, परेशान नहीं दिख रहे हो? तो उन्होंने कहा अरे परेशानी की कोई बात ही नहीं है। तो बोले नहीं, अरे क्यों? उन्होंने कहा मैं रेगुलर आपका भजन सुनता रहता हूं और आप भगवान के इतने बड़े भक्त हो और कृष्ण गीता में कहते हैं नमे भक्त प्रणश्यति, मुझे पूरा विश्वास है आप जैसे भक्त जब हो भगवान कुछ होने ही नहीं देंगे। वो बोली भजन मैं गा रही हूं, श्रद्धा इसके अंदर है। तो इसलिए हमेशा प्रचार करते रहना चाहिए, क्योंकि जब हम प्रचार करेंगे हो सकता है हम किसी ऐसे जीव को स्पर्श कर दें जो भविष्य में चलकर इतना बड़ा आचार्य बने, हमको उसका लाभ मिलेगा। तो कभी ये नहीं सोचना चाहिए कि क्योंकि मैंने प्रचार किया या किसी को ज्ञान दिया तो मेरा ज्ञान अधिक होना चाहिए। नहीं, कई कई जीव इस ब्रह्मांड में अपनी यात्रा उतारते हुए कहाँ कहाँ से चलते चले जा रहे हैं, कोई भरोसा नहीं। इसलिए जैसे ही भक्ति का ज्ञान प्रज्वलित होगा, उनके अंदर जो वास्तविक आस्था है, श्रद्धा है, वो अपने आप प्रकट हो जाएगी। इसलिए यहां पे यह कहा गया है कि ब्रूयुः स्निग्धस्य शिष्यस्य गुरुवो गुह्यमप्युत। शौनक आदि सारे ऋषिगण बड़े ही विद्वान थे, वयोवृद्ध थे, लेकिन उन्होंने सूत गोस्वामी का चयन किया कि आप ये कथा कीजिए और हम चाहते हैं कि आप वास्तव में हमें बताइए, क्योंकि उनको लगा कि इनके अंदर भगवान श्री कृष्ण के प्रति, भागवत के प्रति और इस भक्ति तत्व के प्रति श्रद्धा बड़ी श्रेष्ठ है। और इसलिए अब शौनकादि उनके सामने प्रश्न कर रहे हैं और ये प्रश्न वास्तव में श्रीमद् भागवत के संपूर्ण विषय का सार गर्भ है। विशेष रूप से दसवां श्लोक प्रथम अध्याय का जो आ रहा है, ये वर्णन आता है कि कैसे कलयुग इतना भयावह युग है और इस युग में भगवान का हस्तक्षेप कराना बहुत कठिन है। हर प्रकार की चुनौती पूर्ण युग है ये, धर्म के ठीक विपरीत युग है। कहते ना, प्रतिकूल मौसम, अनुकूल नहीं प्रतिकूल, बड़ा भयंकर तूफानी युग है और ऐसे युग में भक्ति करना लगभग असंभव है। तो ये श्लोक आया है, प्रायेण अल्पायुष सभ्य कलौ अस्मिन् युगे जनाः मंद सुमंद मतयोः मंद भाग्या हि उपाद्रताः। तो ये कलयुग है जिसमें लोगों की आयु कम है, लोग मंद हैं, अर्थात उनकी बुद्धि कम है। सुमंद मतयोः, उनकी बुद्धि कम है। मंद अर्थात लेजी, किसी प्रकार के भक्ति के कार्य में उनको रुचि नहीं। भौतिक जगत के इंद्र तृप्ति के किसी भी कार्य के लिए निमंत्रण दो, तैयार हो जाएंगे, लाइन लगेगी, स्पर्धा लग जाएगी। सोलह माला किसको करना है, कभी कंपटीशन नहीं होगा, चांस ही नहीं है।
भक्ति में आगे बढ़ने की कितने लोगों की इच्छा है? बहुत कम। तो इसलिए कहा गया है मंद सुमंद मतयो हो मंद भाग्य। अच्छा, जिस व्यक्ति की बुद्धि कम हो, इच्छा भी नहीं हो, हर प्रकार से अगर वो इच्छा करके आ भी जाए, बीमारियां आ जाती हैं, विपरीत परिस्थितियां आ जाती हैं, मंद भाग्य में वो फंस जाता है और वो कुछ कर नहीं पाता। यूरोप में कलयुग का एक विशेष दर्शन एक कथा के माध्यम से आपको कराता हूँ। सत्य घटना है एटीज़ की। एक नवयुवक था, सुशिक्षित था, लेकिन जीवन में बोर हो गया था। ये कलयुग की विशेषता है कि लोग हर प्रकार की बुद्धि, शक्ति, ऐश्वर्य रखते हुए भी बड़ा बोर हो जाते हैं और समझ नहीं पाते कि करना क्या है। तो ऐसी अवस्था में वो क्या कर रहे थे, उनका एक मनोरंजन का कार्यक्रम था। वो हफ्ते में एक दो दिन रेल की पटरी पर जाते थे, ट्रेन की पटरी, और ट्रेन की पटरी में आते हुए ट्रेन को देखकर उसकी ओर भागते थे। अब आपको लगेगा ये तो बड़ा पागलपन है, केवल सामान्य नहीं, बहुत बड़ा पागलपन है। और वो भी यूरोप के ट्रेन बड़े फास्ट चलते हैं। अब उसका वास्तविक तात्पर्य क्या था? आत्महत्या करना नहीं था। ट्रेन की ओर भागता हुआ जाएगा और जैसे ही ट्रेन के निकट आए, आप सोच सकते हो कि पूरे गति से ट्रेन चल रही है और अचानक ड्राइवर के सामने अगर कोई व्यक्ति भागता हुआ दिखेगा तो ड्राइवर की क्या हालत होगी। इतने स्पीड में ट्रेन चल रही है, ब्रेक भी नहीं लगा सकता। तो ड्राइवर का चेहरा बड़ा आतंकित हो जाता था। तो बिल्कुल ट्रेन के जितना निकट आ सको कुछ मीटर दूर पर आकर फिर वो पटरी से दूर छलांग लगाता था, ड्राइवर को आतंकित करके, भयभीत करके, परेशान करके। ये उसका आनंद था, ड्राइवर को परेशान करना। ये उसके जीवन का लक्ष्य था। इसी कार्य में वो लगे हुए थे। एक दिन की बात है, ऐसे उसने छलांग लगाया और छलांग लगाकर गिरा तो उसका चेहरा सीधा एक किताब के ऊपर पड़ा और उठ के देखा कि वो बुक, उस पर लिखा हुआ था Shri Ishopanishad his divine grace Srila Prabhupada. और उन्होंने बुक खोला और बुक पढ़ने लगे और उस बुक में लिखा था पहला ही श्लोक, ओम पूर्णमद पूर्णमिदम पूर्णात् पूर्णमुदच्यते। जब तक कृष्ण के संपर्क में नहीं आओगे तब तक जीवन इनकम्प्लीट रहेगा। वो बोला यार लगता है यही प्रॉब्लम है मेरे लाइफ में। iskcon में भर्ती हो गया, फिर बाद में यूरोप में स्विट्जरलैंड में ज्वाइन हो गया। iskcon यूरोप का नंबर वन बुक डिस्ट्रीब्यूटर बना वो।
कहाँ ट्रेन के पीछे पागलों की तरह भाग रहा था और कहाँ प्रभुपाद जी के ग्रंथ के संपर्क में आकर हृदय परिवर्तन हुआ। तो इसलिए प्रभुपाद जी जब जुहू में थे तो जुहू में वो टेरेस पर बैठकर अपना दर्शन दे रहे थे, तो अचानक एक बहुत बड़े बिजनेसमैन आए, उनका नाम था ब्रिज रतन मोहता जी, Srinathji Prabhu के भी फ्रेंड थे वो। और जैसे वो प्रवेश किए तो प्रभुपाद जी ने उनको देखा और सब लोगों के सामने परिचय कराया, ये हैं हमारे बीच ब्रिज रतन मोहता जी, बहुत बड़े बिजनेसमैन। तो मोहता साहब ने तुरंत प्रभुपाद को देख के कहा कि श्रील प्रभुपाद, आप तो अमेरिका गए चालीस रुपए लेकर और अब लौट के पूरे विश्व भर में iskcon की स्थापना की है और iskcon के चालीस करोड़ के ऊपर का प्रॉपर्टी है, असली बिजनेसमैन तो आप हो। तो प्रभुपाद तुरंत कहते तो why don't you join my business. तो हाथ जोड़कर बोले क्षमा करें, अभी तो मैं तैयार नहीं हूँ। प्रभुपाद ने कहा मेरा अर्थ वो नहीं था। प्रभुपाद ने कहा हम लोग को मंदिर चलाने में भी बहुत सहायता चाहिए, आप लोग सभी हमारे मंदिर को चलाने में सहायता कीजिए। और फिर उस समय प्रभुपाद जी ने उनको वहाँ के कंस्ट्रक्शन का ही एक ओवरसी करने का रिस्पॉन्सिबिलिटी, उत्तरदायित्व दे दिया। और प्रभुपाद जी चाह रहे थे कि जितने लोग कलयुग में भटके हुए हैं, ऐसे भटके हुए जीवों को iskcon के मंदिर के अंदर ज्ञान के माध्यम से दिशा प्राप्त हो, और इसके लिए श्रीमद् भागवत आवश्यक है। तो ये श्रीमद् भागवत वो ज्ञान है और मंदिरों में वहां पर भागवत का प्रचारण और प्रसारण होता है। तो आगे कहते हैं दो श्लोकों में, भूरिणि भूरि कर्माणि श्रोतव्यानि विभागश अतः साधोत्र यत्सारं समुद्धृत्य मनीषया भूरि भद्राय भूतानां येनात्मा सुप्रसीदति। कई कई श्लोकों का वर्णन किया गया है शास्त्रों में। इतने सारे शास्त्र हैं, इतने सारे श्लोक हैं, कौन से शास्त्रों को पढ़ें कौन से को नहीं पढ़ें कुछ समझ में नहीं आता। समुद्धृत्य मनुष्या सारम, हमको चाहिए इसका एसेंस। शॉर्ट में कुछ बताइए, हमारे पास समय नहीं है। पांच हजार साल पहले ही वो कह रहे थे थोड़ा ब्रीफ में बता दीजिए। सोचिए आज क्या होगा। ये सारे ऋषि मुनिगण व्हाट्सएप Facebook का ज़माना देखेंगे तो हार्ट अटैक आ जाएगा उनको।
उनका शॉर्ट था एटीन थाउजेंड श्लोक का। क्यों? क्योंकि शास्त्र में करोड़ों श्लोक थे, तो करोड़ों में से उठाकर अठारह हजार देने को कहा, वो भी संकोच करते करते, अतः साधोत्रयत सारम, हम लोग के लिए थोड़ा सार चाहिए, ब्रीफ में चाहिए, एटीन थाउजेंड में कीजिए। हाँ, समुद्धृत्य मनीषया भूरि भद्राय भूतानाम येनात्मा सुप्रसीदति। तो हमारा वो चार चार मिनट का योगा स्टोरी चालू किया, तो कई लोग आके बोले पूरा भागवत को भी ऐसा कर दो, चार चार मिनट का। तो मैं विचार कर रहा हूं कैसे वो हो पाएगा, अठारह हजार को चार चार मिनट में कैसे करें। तो कह रहे हैं सारम चाहिए, भूरि भद्राय भूतानाम येनात्मा सुप्रसिद्ध, ऐसा करोगे आत्मा का संतोष प्राप्त होगा। तो iskcon की अवस्था क्या है? iskcon की अवस्था यह है कि करोड़ों में ग्रंथ का वितरण हुआ है, लेकिन इस ग्रंथ का हम लोग रसपान नहीं कर रहे, है कि नहीं? प्रभुपाद जी ने, महाप्रभु ने क्या दिया? महाप्रभु ने आइसक्रीम बनाया। महाप्रभु ने आइसक्रीम बना के, महाप्रभु जब थे खुद आइसक्रीम बांट रहे थे, आ बेटा ये ले, तू आजा, ये ले, तू आजा, ले ले। फिर सरस्वती ठाकुर ने कहा नहीं नहीं, ऐसा तो बड़ा रैंडम होगा, फैक्ट्री लगाते हैं। तो आइसक्रीम बनाने का फैक्ट्री बनाया गौड़ीय मठ। फिर प्रभुपाद जी ने बोला ये तो मेड इन इंडिया है, हम मेड इन यूएसए बनाएंगे। तो इसको न्यूयॉर्क में स्थापना की। तो वो आइसक्रीम जो महाप्रभु ने प्रस्तुत किया उसको बनाने का फैक्ट्री तैयार किया iskcon के माध्यम से। लेकिन उसके बाद फैक्ट्री चलाने में लोग इतना लग जाते हैं कि आइसक्रीम खाना भूल जाते हैं। तो इसलिए आवश्यक है कि हम जाने कि हाँ भाई आइसक्रीम के फैक्ट्री में हम लोग लगे हुए हैं, लेकिन आइसक्रीम खाना पाप नहीं है। हम लोग वितरण के बिजनेस में हैं, लेकिन खुद भी उसका सेवन करते रहें, अन्यथा भूल जाएंगे कर क्या रहे हैं। तो इसलिए यहां कहा गया है येनात्मा सुप्रसिद्धति। येनात्मा सुप्रसिद्धि शब्द को याद रखिए कि आत्मा को प्रसन्न करना, आत्मा मतलब हर स्तर पर, आत्मा अर्थात बॉडी, आत्मा अर्थात मन, आत्मा अर्थात बुद्धि और आत्मा अर्थात soul. Only Srimad Bhagavatam has the power to satisfy all these four levels. इसलिए ये श्रीमद् भागवत का रसपान आवश्यक है। और ये संतोष जब होगा तो क्या होगा, उन्नीसवें श्लोक में आया है। गलती से उन्होंने वो रिपीट कर दिया चौथे को, ऊपर वाले श्लोक पे जाइए। वयम तो न वितृप्याम उत्तम श्लोक विक्रमे यत् शृण्वतां रसज्ञानां स्वादु स्वादु पदे पदे। कलिम् आगतमाज्ञाय क्षेत्रेऽस्मिन् वैष्णवे वयम् आसीना दीर्घसत्रेण कथायां सक्षणा हरे। वितृप्याम का अर्थ है कि हम लोग ऊब गए, बस हो गया, और नहीं चाहिए। वयम तु न, हम लोग अब तक इससे पूर्णतः संतुष्ट नहीं हुए हैं। क्यों? क्योंकि इसमें भगवान श्री कृष्ण के पराक्रम का वर्णन है। यत् शृण्वताम, जिसको सुनकर, रसज्ञानाम, जो रसज्ञ हैं, स्वादु स्वादु पदे पदे, हर पद पर श्रीमद् भागवत का रसपान करते हैं। और इसलिए अब कलयुग आ गया, ऐसे कलयुग में इस क्षेत्र में, नैमिष क्षेत्र में बैठकर आसीना दीर्घ सत्रेण, हम लोग ये सत्र में बैठे हैं, आपसे निवेदन करते हैं सूत गोस्वामी इस कथा का आरंभ कीजिए। सक्षणा हरे, और ये चिंता मत कीजिए कि हमारे पास समय की कोई कमी है। ये शब्द के ऊपर गौर कीजिए। कथायाम सक्षणा, सक्षणा का English में लिटरल ट्रांसलेशन है with time at our disposal, we have enough time, unlimited time. बोलते रहिए, आप मेरे बारे में चिंता मत कीजिए। <laughs> हम लोग बिल्कुल समय पर आरंभ करके समय पर समाप्त करेंगे, क्योंकि ये Srinathji Prabhu के स्मरण में है, सबसे ज़्यादा उनको पंक्चुअलिटी बहुत पसंद था। <laughs> तो सक्षणा शब्द का हम लोग का परपोर्ट रहेगा कि ऑन टाइम। <laughs> इनका तात्पर्य था असीमित मात्रा में बोलिए, लेकिन करोड़ों करोड़ों श्लोकों में से भागवत का सार हमको कुछ अठारह हजार श्लोकों में दे के प्रस्तुत कीजिए। तो इसलिए ये बड़ा महत्वपूर्ण है कि कथा को निरंतर जब हम पढ़ते हैं, सुनते हैं, तो नए नए इससे साक्षात्कार प्राप्त होते हैं। When you are new in Krishna consciousness, you read Bhagavatam, you will get one perspective. You read after 10 years, you will get one more perspective. You read after 20 years, you will get another perspective. अलग अलग दृष्टिकोण से आप पढ़िए, है कि नहीं? ब्रजविलास प्रभु पंद्रह साल पहले भागवत पढ़े, एक उनको एक दृष्टि से मिलेगा। अब टीओवीपी जब बन रहा है और हर महीने कितना धनराशि चाहिए और कितने अलग-अलग युद्ध लड़ रहे हैं, वो युद्ध लड़ते लड़ते जब आप भागवत पढ़ेंगे तो लगेगा अरे वाह क्या नेक्टर है।
इसको समझ में आ रहा है कि यहाँ पर ऐसे क्यों हुआ, वैसे क्यों हुआ। तो हमारे वर्तमान युद्ध में और चिंताओं में जब हम परेशान रहते हैं और उनसे जूझते हैं तो हम लोग हतोत्साहित हो जाते हैं, क्योंकि किसी भी पराजय से व्यक्ति हतोत्साहित होता है। ये भागवत पराजितों के लिए है, जो हारा हुआ है, जो हार रहा है और जिसको लग रहा है मैं हारने वाला हूं, उनके उत्साह को बुलंद रखने के लिए भगवान कहते हैं, इतिहास में तू पहला नहीं है जो हारा है, बहुत लंबा लिस्ट है। और जब वो हारे तो उन्होंने भागवत को हार के रूप में पहना और हार को विजय में परिवर्तित किया। तुम भी इसी प्रकार भागवत को पढ़ो और जानो कि आपका जो पर्टिकुलर प्रॉब्लम है वो बारह स्कंद के कौन से कोने में मिलेगा, आपको मिल जाएगा, है कि नहीं? दूध का डिलीवरी बराबर नहीं हो रहा, मिलेगा आपको उसका सोल्यूशन। परेशान मत हो जाओ, भागवत के पन्नों में मिलेगा। बहुत कम बार मौका मिलता है कि तुलसी को ऐसा सब बोलने का मगर <laughs> तो मौका का लाभ लेना चाहिए। कथा व्यास होने का कुछ एडवांटेज है। दो घंटा मीटिंग में दूसरा कोई नहीं बोल सकता, ये वाला मीटिंग ऐसा है। तो वास्तव में ये प्रमुख बात है कि भागवत के हर कथा के अंदर कोई न कोई ऐसा तत्व है जो आपके जीवन के अलग-अलग युद्धों से संबंधित रहेगा। इसलिए भागवत पढ़ना बहुत आवश्यक है। You should know what is where, only then you will know which pastime to study and read in this current situation. पूरा मेनू कार्ड आपको जानना होगा, तभी तो जानोगे क्या ऑर्डर करना है, है कि नहीं? तो उसी प्रकार अब आता है the Srimad Bhagavatam fully satisfies the intelligence of the soul, लिखा है, गलत है वो, एंड the soul है। तो अब हम ये चर्चा करेंगे, ये बड़ा महत्वपूर्ण परिचय है भागवत के विषय में प्रवेश करने से पूर्व, कि श्रीमद् भागवत के रचयिता कौन है? Vyasdev. How the author of Bhagavatam himself was dissatisfied till he connected with Bhagavat. Bhagavat के रचयिता ही असंतुष्ट थे जब तक भागवत का उन्होंने परिचय नहीं किया। तो राधानाथ महाराज एक बार जन्माष्टमी का लेक्चर दे रहे थे कई वर्ष पूर्व, और हम लोग का सौभाग्य है कि इस वर्ष जन्माष्टमी में भी महाराज हमारे साथ रहेंगे, जन्माष्टमी और नंदोत्सव में। तो ये तो नाइन्टीज, नाइन्टीज़ की बात है, और उस समय बहुत छः, पाँच छः घंटा लेक्चर तो महाराज ऐसे ही दे देते थे। तो जन्माष्टमी के दिन था, फास्टिंग था, और जैसे जैसे लेक्चर बढ़ता जा रहा था बड़ा कठिन हो रहा था, क्योंकि फास्टिंग भी था, और न केवल फास्टिंग था, रात के बारह बजे तक था। और एक तो फास्टिंग का कष्ट होता है, दूसरा सोच के कि इतनी दूरी है अभी। तो जैसे ही लेक्चर खत्म हुआ पाँच छः घंटे का, उसके बाद हम लोग आश्रम में आए, और नए नए सब ब्रह्मचारी थे, इतना फास्टिंग का आदत नहीं, धड़ाम करके गिर गए, और दो मिनट में खर्राटे की आवाज़ भी आने लगी। तो मैं प्रवेश किया, मैंने देखा सब सोए पड़े हैं, छः सात लोग। मैं भी प्रेरित हो गया, क्योंकि ऐसे सब चीज़ों में प्रेरित होने के लिए समय नहीं लगता। तो मैं भी नीचे गिरकर सोने ही वाला था, तभी महाराज अंदर आए और बोले ये क्या चल रहा है, जन्माष्टमी का दिन है, सब लोग खराटे मार रहे, कृष्ण का जन्म हुआ है, क्या कर रहे हो? तो मैंने कहा अरे महाराज क्या करें, आज फास्टिंग है, हम लोग एनर्जी कंजर्व कर रहे हैं थोड़ा, क्योंकि फेस्टिवल रात तक चलेगा ना। तो महाराज ने कहा मैं पाँच घंटा छः घंटा कृष्ण लीला सुनाया और आप लोग कर रहे हो महाविष्णु लीला, ये क्या चल रहा है? तो इसलिए भागवत जब चलता है तो उसमें ध्यान देना और पढ़ते समय पढ़ना इतना आसान नहीं है, और इसलिए समय के साथ उसके प्रति एक संबंध स्थापित होता है। तो यहाँ पर जो कहा गया है स्वादु स्वादु पदे पदे, वो कुछ तपस्या के पश्चात उसका परिचय होगा, है कि नहीं? और इसलिए आप लोगों ने देखा होगा कि यात्राओं में महाराज कई बार लेक्चर या अपने मंदिर में भी लेक्चर देते समय बीच बीच में बोलते हैं शैल I continue, और सब लोग हरी बोल बोलते हैं, है कि नहीं? क्योंकि महाराज जब करते हैं तो फिर उनके कथा में वो स्वयं रमे रहते हैं, लोग भी उसमें रम जाते हैं, और तीन घंटा चार घंटा कैसे निकल जाता है। तो उस समय एक हमारा ब्रह्मचारी एक यात्रा लेके गया और उसने सोचा कि चलो भाई मैं भी यही करता हूँ। एक डेढ़ घंटे के बाद उसने पूछा अपने कांग्रेगेशन को, शैल I continue? Public बोला नो, <laughs> हमको ब्रेकफास्ट चाहिए, अभी भूख लगी है। तो आके मुझे बोल रहा था कि इमिटेशन नहीं चलता बाबा। तो यहाँ पर कहा गया है कथायाम सक्षणा हरे, बहुत समय निकाल कर, लेकिन आपके व्यस्त दिनचर्या में आपको बहुत समय प्रतिदिन नहीं मिलेगा। तो इसके लिए सूत्र क्या है? प्रतिदिन दस मिनट पढ़िए, पंद्रह मिनट पढ़िए, पाँच मिनट पढ़िए, लेकिन मुख्य है कि प्रतिदिन थोड़ा भागवत के साथ टच होगा। अगर दो मिनट के लिए भी देख लिया, वो एक आदत से बन जाती है, है कि नहीं? एक मैं किसी के घर पे गया था और उन्होंने मुझे निवेदन किया Bhagavatam क्लास दीजिए, तो मैंने कहा ठीक है Bhagavatam सेट लाइए। तो मेरे सामने प्लास्टिक से भागवत सेट निकाल कर दे रहे थे। मैंने कहा अरे ये प्लास्टिक से अभी मेरे सामने सामने निकाल रहे हो, प्लास्टिक बक्सा वक्सा निकाल रहे हो, कभी भागवत खोला ही नहीं क्या, कब खरीदा था? वो बोले याद नहीं आ रहा कब खरीदा था, बहुत साल हो गए। मैंने कहा आज तक कभी खोला ही नहीं। बोला नहीं आपके लिए रुके थे हम लोग, आपके हाथों से उद्घाटन हो। तो इसलिए यहाँ पर श्रीमद् भागवत कैसे बुद्धि को और आत्मा को संतुष्ट करता है और व्यासदेव की दशा क्या थी वो यहाँ वर्णन आया है। तथापि बत मे दह्यो हि आत्मा चैवात्मना विभू असंपन्न इवा भाति ब्रह्मवर्चस्य सत्तमः। किं वा भागवता धर्म न प्रायेण निरूपिता प्रिया परमहंसानां त एव हि अच्युतप्रिया। जिज्ञासितम् अधीतं च ब्रह्म यत्तत् सनातनम् तथापि शोचसि आत्मानम् अकृतार्थ इव प्रभो। इसमें व्यासदेव जी बद्रिक आश्रम में बैठे हैं असंतुष्ट रूप में, और यहाँ वर्णन आया है नारद मुनि उनके गुरु उनके समक्ष आकर उनसे प्रश्न पूछते हैं कि आपके असंतोष का क्या कारण है। और यहाँ पर व्यासदेव जी कह रहे हैं कि तथापि बतमे दह्यो ही आत्मा च एव आत्मना विभू, मैं अपने बुद्धि से, शरीर से, मन से मेरे आत्मा के असंतोष को दूर नहीं कर पा रहा।
बताइए, असंपन्नता का मूल कारण क्या है? असंपन्न इवा भांति ब्रह्मवर्चस्य सत्तम, श्रेष्ठतम कार्य मैंने किया। कभी-कभी लगता है कि किसी कार्य को निपुण करो, सिद्ध करो, संतुष्ट हो जाओगे। परफेक्शन, सक्सेस इज सफिशिएंट। तो यहां व्यासदेव कह रहे हैं कि जन सामान्य में यह भ्रांत धारणा है कि आप अपने कार्य में सफल हो जाओ तो संतुष्ट हो जाओगे। तो कह रहे हैं the biggest misconception is success is equal to satisfaction. ये गलत है। क्यों? ब्रह्म वर्चस्य सत्तम। अरे किसी लेखक के लिए कोई एक ग्रंथ लिख देना सफलता का बहुत बड़ा कार्य है। यहां पर व्यासदेव जी ने तो चार वेद, अठारह पुराण, एक सौ आठ उपनिषद और उनसे सर्वश्रेष्ठ वेदांत सूत्र ब्रह्म वर्चस, जिसमें Sanskrit, व्याकरण, काव्य इत्यादि जो कोई भी व्यक्ति इस क्षेत्र में हो, व्यासदेव जी का कोई जोड़ नहीं कर सकता। व्यासदेव जी ने जो कुछ किया वो बेजोड़ है, लेकिन फिर भी मैं असंतुष्ट हूं कह रहे हैं। और इसके उत्तर में विचार कर रहे हैं कि मैं करूं तो क्या करूं। किं वा भागवता धर्म न प्रायेण निरूपिता प्रिया परमहंसानाम त एव ही अच्युत प्रिया। हो सकता है कि मैं भगवान श्री कृष्ण का कीर्तन नहीं किया, भक्ति नहीं बताया। और नारद मुनि उनको कह रहे हैं, हाँ, आपके असंतोष का मूल कारण यही है, आपने हर प्रकार का कार्य किया, लेकिन वो कार्य करने की शक्ति जिसने दी उस व्यक्ति की भक्ति आपने नहीं की। अगर केवल शक्ति का प्रयोग करोगे लेकिन शक्ति के स्रोत के प्रति भक्ति व्यक्त नहीं करोगे तो केवल मति असंतुष्ट रहेगी। इसलिए यहां कह रहे हैं जिज्ञासितम अधीतम च ब्रह्म यत्तत् सनातनम तथापि शोचसि आत्मानम अकृतार्थ। इसलिए शोक का यह मूल कारण है कि आपने हर प्रकार का ग्रंथ लिख दिया, लेकिन भगवान श्री कृष्ण का बारंबार कीर्तन नहीं किया। व्यासदेव जी आगे श्लोक में कहते हैं, अस्त्येव मे सर्वमिदं त्वयोक्तम् तथात्मिनात्मा परितुष्यते मे।
तन्मूलमव्यक्तम अगाध बोधम पृच्छामहे त्वात्म भवात्मभूतम। मैं जानना चाह रहा हूं कि मेरे ये असंतोष का मूल कारण आप मुझे बताइए। तो इस व्यासदेव जी के निवेदन में एक बहुत महत्वपूर्ण तत्व है, वो क्या? डॉक्टर अपना ही इलाज कई बार नहीं कर पाते। व्यासदेव जी ने इतने ग्रंथ लिख दिए, लेकिन श्रीमद् भागवत गुरु के समक्ष नम्र होने के पश्चात ही प्रकट हुआ। अर्थात भागवत को समझना हो, प्रकट करना हो तो नम्रता के आधारशिला पर। बाकी अन्य ग्रंथ लिखने के लिए उनको नारद मुनि का व्यक्तिगत हस्तक्षेप नहीं लगा, लेकिन भागवत न बुद्धि के स्तर पर प्रस्तुत किया जा सकता है, न बुद्धि के स्तर पर समझा जा सकता है, न बुद्धि के स्तर पर उसको हम आत्मसात कर सकते हैं। ये श्रीमद् भागवत केवल गुरु के विशेष असीम अनुकंपावश हम अपने हृदय के अंदर उतार सकते हैं। ये व्यासदेव जी के कथन के पीछे मूल तत्व है। हम लोग जब आईआईटी में थे तो हम लोग का एक्सपेरिमेंट फर्स्ट ईयर में एक होता था, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का जो है नंबर पता लगाओ एक्सपेरिमेंट करके, G is equal to 9.8 metre per second square. ये हम लोग का पुराना जो न्यूटन ने फॉर्मूला दे दिया, उसको ढूंढ निकालने का वो एक्सपेरिमेंट रहता था। तो फर्स्ट ईयर में थे हम लोग सब, हम लोग का ग्रुप में हम लोग एक्सपेरिमेंट किए तो किसी का वैल्यू 2 आ रहा है, किसी का वैल्यू 15 आ रहा है, किसी का वैल्यू 100 आ रहा है। एक मेरे टीम में व्यक्ति था, उसका नेगेटिव में आया। अलग-अलग मुनि लोग अलग-अलग निकाल रहे थे। फिर एक व्यक्ति बोलता है मैंने बिल्कुल बराबर अपना कैलकुलेशन किया है, मेरा आया है 9.2 और मैं दावे के साथ कह सकता हूं यही परफेक्ट है। तो बाकी लोग कहने लगे अरे तू क्या न्यूटन का भी बाप बन गया क्या? न्यूटन ने 9.8 दिया है तो अपना भी रिजल्ट उसके आसपास ही होना चाहिए। समझ रहे हैं क्यों?
ओरिजिनल गुरु न्यूटन, हम लोगों को केवल उसका फॉलो करना है। अर्थात विज्ञान के क्षेत्र में भी पहले के आचार्यों ने क्या दिया है उसको लेकर ही बहुत लोग चलते हैं। तो इसलिए यहाँ पर व्यासदेव जी ने इतना कुछ प्रस्तुत कर दिया, लेकिन जब तक नारद मुनि उनको संदेश नहीं करते, संकेत नहीं करते, वो फंस गए हैं, समझ नहीं पा रहे आगे करे तो क्या करें, इस असंतोष से हम कैसे निकल सकते हैं। कभी-कभी लगता है दस साल हो गए iskcon में, दस साल हो गए भक्ति में, बीस साल हो गए, तीस साल हो गए, अभी भी हमको गाइडेंस चाहिए क्या? व्यासदेव जी उदाहरण के माध्यम से बता रहे कि बेटा सारा शास्त्र देने के बाद भी मैं फंस गया, तुम किस खेत की मूली हो? तो इसलिए चाहे किसी भी स्तर पर क्यों न जाए, हर व्यक्ति को अपने जीवन में कोई न कोई भक्त का आश्रय चाहिए जो उनको संकेत करे भक्ति कैसे करें, किस दिशा में करें, क्यों हम फंस रहे हैं, असंतोष को दूर कैसे करें। तो अब नारद मुनि उनको बड़े सुंदर शब्दों में बता रहे हैं अगले कई श्लोकों में। दसवां और ग्यारहवां श्लोक ये श्रील प्रभुपाद जी का बड़ा फेवरेट श्लोक था। ये प्रभुपाद जी के लिए प्रेरणा स्रोत श्लोक थे जिसके आधार पर उन्होंने English में, अंग्रेजी भाषा में भागवत को प्रस्तुत किया। नयत्वचश्चित्रपदं हरेर्यशो जगत् पवित्रं प्रगृणीत कर्हि चेत् तद्वायसं तीर्थमुशन्ति मानसा न यत्र हंसा निरमन्त्युषिक्षया। वचस अर्थात शब्द, चित्रपदम चाहे कितने ही आकर्षक क्यों न हो, लेकिन अगर वो हरि का यश न समझाए, हरि का गुणगान न करे, जगत पवित्रम प्रगृणीत करे, जो जगत का पवित्र नहीं कर सकते, वो कैसे हैं? ऐसे शब्द तद वायसम तीर्थ, जहां कौवे जाए तीर्थ यात्रा के लिए, अर्थात जहां कचड़ा हो, कूड़ा हो, करकट हो, अर्थात इस जगत के चाहे कितना भी काव्यात्मक प्रस्तुतिकरण हो, अगर वो भगवान श्री कृष्ण के स्तुति से विहीन हो, ऐसे शब्दों को अश्लील, अपवित्र और फूहड़ ही मानना चाहिए। They should be considered to be low class like garbage. उशंति मानसा नयत्र हंसा निरमंती उशिक्षया।
हंस वहां नहीं जाएंगे। न हंस रमंती निरमंती हंस, हंस वहां रमण नहीं करेंगे। कौन रमण करेंगे? उशिक्षया अर्थात कौवे, वायसम तीर्थ, वायस अर्थात वो कौवे वहां पर जाएंगे ऐसे जगह पर अपना मनोरंजन करने के लिए। अगले श्लोक में वर्णन आता है, अगर वो शब्द वाग विसर्ग जनत अघ विप्लवो, वो शब्द जो इस जगत के पाप को नष्ट करने में श्रेयस्कर हो, यस्मिन प्रतिश्लोकम, हर श्लोक में भले त्रुटि हो, कमी हो, गलती हो, अबद्धवत अपि, अगर ऐसे हर श्लोक में भी अगर गलती हो, लेकिन अगर वो हर श्लोक हर शब्द भगवान श्री कृष्ण के गुणगान से अभिभूत हो, नामानि अनंतस्य यशो अंकितानि, जिसमें भगवान श्री कृष्ण के यशोगान से अभिभूत हो, ऐसे शब्दों को श्रवण करना चाहिए। शृण्वन्ति गायन्ति, गाना चाहिए, गृह्णन्ति, उसे अपने जीवन में स्वीकार करना चाहिए साधुओं को। तद्वाग् विसर्गो जनताग विप्लवो यस्मिन् प्रतिश्लोकमबद्धवत्यपि नामान्यनन्तस्य यशोऽङ्कितानि या शृण्वन्ति गायन्ति गृह्णन्ति साधवः। अब नारद मुनि वर्णन कर रहे हैं व्यासदेव जी को कि आप ऐसे श्लोक प्रस्तुत कीजिए जिससे भगवान श्री कृष्ण का गुणगान हो। और हाँ व्यासदेव जी, इस बात को याद रखें, मेरे जीवन में भी महत् परिवर्तन हुआ ऐसे महाभागवतों के बीच जब मैं कथा का श्रवण किया, तब जाकर मेरे जीवन में परिवर्तन आया, मेरा चरित्र भगवान श्री कृष्ण की ओर आकृष्ट हुआ और तब जाके मैंने ऐसे क्रांति की अनुभूति की, मैं भक्ति से अभिभूत हो उठा। और वो कहते हैं, ये मैंने स्वयं प्रयास से प्राप्त नहीं किया, साधुओं के महात्माओं के आशीर्वाद से प्राप्त किया, क्योंकि मेरी माता ऐसे साधुओं की सेवा में लगी थी। तो 25वें श्लोक को देखिए, इसमें कह रहे हैं कि ऐसे महात्माओं का उच्छिष्ट मैंने प्राप्त किया, उच्छिष्ट लेपान, ट्वेंटी फिफ्थ वर्स, 1.5.25। अनुमोदितो द्विजे, उनके अनुमोदन से, उनके परमिशन से, सकृत, एकाध दो बार मैंने उनका झूठा खाया, स्म भुंजे तद, अग, झूठा खाने का परिणाम क्या हुआ? अपाष्ट किल्बिषय, हर प्रकार के पाप से मैं मुक्त हो गया।
एवं प्रवृत्तस्य विशुद्ध चेतस, धीरे धीरे मेरा चित्त शुद्ध हुआ और तत्धर्म, कृष्ण धर्म, भक्ति धर्म, आत्मरुचि, भक्ति के प्रति मेरे आत्मा में रुचि जागृत होने लगी। केवल महात्माओं का झूठा खाकर, अर्थात सत्संग का यह परिणाम था। और फिर प्रसाद पाने के बाद मैंने सोचा कि चलो इनके मुख से जो प्रसाद निकला है उससे मुझे आकर्षण हो रहा है, अब इनके मुख से जो वाणी निकले वो भी मैं सुनूं। तब जाकर मैं कथा सुनकर भागवत के प्रति आकृष्ट हुआ। और इसलिए वो कहते हैं, उच्छिष्ट लेपान अनुमोदितो द्विजै सकृत्स्म भुंजे तदपास्त किल्बिषः। एवं प्रवृत्तस्य विशुद्ध चेतसा तद्धर्म एवात्मरुचि प्रजायते। इसलिए श्रील प्रभुपाद जी ने iskcon की स्थापना जब बंबई में की, अमेरिका में प्रभुपाद जी ने कहा हरिनाम संकीर्तन, और लोग स्ट्रीट संकीर्तन करते थे, वही अमेरिका से भक्त लोग आकर बॉम्बे में करने लगे। प्रभुपाद जी ने कहा नहीं, इंडिया में आप रास्ते पे जाकर ऐसा कीर्तन करोगे लोगों को लगेगा कि शायद भीख मांगने लोग आए हैं। यहाँ पर प्रभुपाद जी ने स्ट्रेटजी परिवर्तित किया, चेंज किया। प्रभुपाद ने कहा भारत में लोग भागवत क्या है जानते हैं, गीता क्या है जानते हैं, यहाँ लाइफ मेंबरशिप प्रोग्राम स्टार्ट कीजिए जिससे iskcon डिवोटीज का सत्संग लोगों को प्राप्त होगा। तो प्रभुपाद जी ऐसे अलग-अलग घरों में जाकर लोगों को कनेक्ट करते थे, मेंबर बनाते थे। वैसे ही यहाँ पर श्रील प्रभुपाद जी Srinathji Prabhu और उनके पिताजी के घर पर आकर रहे और कनेक्ट हुए और धीरे-धीरे परिवर्तन करना आरंभ किए। वैसे प्रभुपाद जी कलकत्ता में थे, तो कलकत्ता में एक घर पर उनको बहुत प्रसाद खिलाया जा रहा था और अमेरिका से एक नया नया ब्रह्मचारी आया था, वो खाया जा रहा था। वो भक्त जो भी लाइफ मेंबर थे वो बोल रहे थे और लीजिए, वो बोले हाँ दीजिए, और लीजिए, दीजिए, और लीजिए, क्योंकि अमेरिका में मालूम नहीं कि मतलब यहाँ पर बोलते रहेंगे, नहीं नहीं बोलने पर भी डाल रहे थे। तो बोले अरे नहीं बोलने पर भी डाल रहे हैं, तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। तो बहुत ज़बरदस्त खाने के बाद जब अपने मंदिर में पहुँचे, अल्बर्ट रोड मंदिर में, वो ब्रह्मचारी पेट पकड़कर बैठ गया और चिल्लाने, प्रभुपाद जी मेरा पेट में बहुत दर्द हो रहा है। प्रभुपाद ने कहा 25 पूरी खाया तूने। वो ब्रह्मचारी घबरा गए, बोला प्रभुपाद जी आपको कैसे मालूम? प्रभुपाद बोले मैं गिनती कर रहा था। तो दूसरा ब्रह्मचारी हंसने लगा। तो प्रभुपाद ने कहा तुम क्यों हंस रहे है, तू 15 खाया।
फिर प्रभुपाद बोले देखो यहाँ हम लोग जा रहे हैं, वो प्रसाद खिलाएंगे, लेकिन जितना खिला रहे हैं सब खाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि दिन में चार पांच छह घर जाएंगे। हम लोग जा रहे हैं किस लिए? सत्संग देने के लिए। तो इसलिए जब हम सत्संग देंगे तब धीरे धीरे लोगों का चित्त परिवर्तित होगा। अगर कोई पूछेगा iskcon टेम्पल भी बनाता है, फार्म भी बनाता है, गोविंदा भी चलाता है, गिफ्ट शॉप भी चलाता है, ये भी करता है, वो भी करता है, आप लोग का मिशन क्या है? हम लोगों का एक ही मिशन है, हार्ट ट्रांसफॉर्मेशन, हृदय परिवर्तन। और वो हृदय परिवर्तन का ये श्लोक है 1525। अगर आपको कोई पूछेगा कि iskcon के मिशन का एक श्लोक बताओ भागवत का कौन सा है, वो ये है। कैसे? अपास्त किल्बिष, किल्बिष शब्द का अर्थ होता है सिंस, सिंफुल रिएक्शंस। अपास्त means purified, purify the sin and प्रवृत्तस्य विशुद्ध चेतस। Heart is purified and heart is एव आत्मरुचि, अट्रैक्टेड टू कृष्णा। तो इसलिए from attraction to sin to attraction towards Krishna, पाप के प्रति रुचि से लेकर कृष्ण के प्रति रुचि, पाप के प्रति आकर्षण से कृष्ण के प्रति आकर्षण, ये परिवर्तन हम लोगों का मूल कार्य है। रूपम भगवतो यत्तत् मनः कांतं शुचापहम् अपश्यन् सहसोत्तस्थे वैक्लव्यात् दुर्मना इव। इसलिए प्रभुपाद जी ने दूसरा कार्य क्या किया? मंदिरों में विग्रहों की स्थापना की, डीटीज। तो डीटीज को यहां पर वर्णन किया गया है। रूपम भगवतो, भगवान का सुंदर रूप, भगवान का जो विग्रह है, जो रूप है, उसका कितना सुंदर शब्द का प्रयोग किया देखिए। मनः कांतम, कांतम मतलब पैरामोर, कांतम मतलब husband, wife, boyfriend, girlfriend, कांतम लवर। कांत शब्द का लिटरल मीनिंग है लवर, प्रेमी या प्रेमिका। तो वास्तव में मन का प्रेमी कौन है? मनः कांतम। Who is the real lover for the mind?
वो है रूपम भगवतो, कृष्ण का सुंदर रूप। कृष्ण का सुंदर रूप मनः कांतम है। The real lover for the mind is Krishna's beautiful form, मनः कांतम। और जब मन को कृष्ण का रूप प्राप्त हो जाए, शुचापहम, सारा शोक दूर हो जाएगा। जीवन में शोक का एक ही कारण है कि मन में भगवान श्री कृष्ण का स्मरण नहीं हो रहा और हर प्रकार की चिंताओं से हमारा मन अभिभूत है। इसलिए चिंता को चिंतन से परिवर्तित करो। अपश्यन सहतो तस्थे वैक्लव्यात दुर्मना इव। एतद्धियातुर चित्तानां मात्रा स्पर्शेच्छया मुहो भव सिंधु प्लवो दृष्टो हरिचर्यानुवर्णनम। तो नारद मुनि कह रहे हैं व्यासदेव जी को कि जब मन और इंद्रियां इंद्रिय विषयों का संपर्क करने के लिए पागल होते हैं, तब चिंता का मूल उत्पादन होता है। मात्रा स्पर्श इच्छया। When the senses desire contact with the sense objects, muhu again and again, atur chittanam. That is the cause of anxiety. पूरे विश्व भर में लोग चर्चा कर रहे हैं चिंता का विषय क्या है, चिंता का कारण क्या है। मात्रा स्पर्श इच्छा, ये आतुर चित्त का कारण है। लेकिन इसको दूर करना हो, हरिचर्यानुवर्णनम, केवल कृष्ण कथा के संपर्क से, कृष्ण कथा के श्रवण से, पठन से हम ऐसे चिंताओं से दूर हो सकते हैं। तो एक बार हमारे आ, स्पेन में एक सत्य घटना घटी। हमारे जामनगर से एक भक्त हैं, अभी तो भक्त हैं लेकिन उस समय वो बिजनेसमैन थे, वो गए थे बिजनेस करने और बिजनेस करने गए स्पेन में, और कई लोगों ने उनका कहा कि भैया यहाँ स्पेन में बिजनेस करना और स्पेनिश सीखना ज़रूरी है। तो वो विचार कर ही रहे थे कि स्पेनिश सीखूं नहीं सीखूं, सब लोग कह रहे हैं। फिर उनको लग रहा था अरे बिजनेस करना तो अपने को आता है, कोई भी भाषा में कर लेंगे, मेन अपने को तो जानना है कि बिजनेस कैसे करना है, वो भाषा हम जानते। फिर जा रहे थे रास्ते पर, एक बुक टेबल देखा, iskcon का एक डिवोटी खड़ा था, यूरोपियन ब्रह्मचारी, रोका, बोला सर थोड़ा बुक्स देखिए। बोला क्या बुक्स है? बोला कृष्णा बुक दिखाया। बोला ये कृष्णा बुक है, ये भगवान श्री कृष्ण ने वृंदावन द्वारका मथुरा में क्या लीलाएं कि उसका पूरा विस्तृत परिचय है दशम स्कंद का। ये बुक उठाया, नीचे रखा और ये बोलता है मैं जामनगर से हूं, द्वारका के बगल में है, कृष्ण मेरे भाई हैं, समझ रहे ना। तुम लोग सब अभी अभी नए नए आए हो, अभी तुम लोग को पढ़ना बहुत जरूरी है, पढ़ो बराबर पढ़ो, लेकिन अपन तो बिल्कुल कृष्ण वाले ही हैं, गुजरात के हैं, इसलिए मुझे क्या तुम समझाओगे कृष्ण क्या है, मुझे इसकी कोई आवश्यकता नहीं, मैं सब जानता हूं। तो भक्त भी छोड़ने वाला नहीं था, तुरंत एक स्पेनिश कृष्णा बुक उठाया, एक इंग्लिश कृष्णा बुक उठाया, दोनों को दे के बोलता है, sir you may know Krishna but you don't know Spanish, yes और नो? बोले यार या I don't know Spanish. बोले यार इसको कैसे समझ में आ गया? बोला why don't you use these two books to learn Spanish. बोले यार ये आइडिया तो अच्छा है कि मुझे स्पेनिश सीखना है और स्पेनिश सीखने के लिए अच्छा तरीका बता रहा है। तो उन्होंने दोनों बुक उठा लिया। बुक डिस्ट्रीब्यूटर के भी दिमाग बहुत फास्ट चलता है, कृष्ण अंदर से प्रेरणा प्रज्वलित करते रहते हैं। तो उन्होंने दोनों बुक वो लेके गए, स्पेनिश सीखने का प्रयास किया, स्पेनिश सीखते सीखते जीवन परिवर्तित हो गया। भक्तिचारु महाराज के भी डिसाइपल हैं, स्पेनिश यात्रा के लीडर हैं। कृष्ण के साथ खेलोगे तो जल के ही निकलोगे। तो इसलिए यहां वर्णन आया है, भव सिंधु प्लवो दृष्टो हरिचर्यानुवर्णनम। इसलिए हरिचर्चा करने पर हृदय परिवर्तन संभव हो पाता है। इस तरह नारद मुनि वीणा बजाते हुए वहां से निकल गए ज्ञान देकर। तत्पश्चात व्यासदेव जी अब श्रीमद् भागवत का वर्णन करना आरंभ करते हैं। तो अब श्रीमद् भागवत का जो मूल परिचय है वो पांडवों के चरित्र का वर्णन से आरंभ होता है। और अब व्यासदेव जी बैठकर भागवत विचार कर रहे हैं। भक्ति योगेन मनसी सम्यक प्रणिहिते मले अपश्यत् पुरुषं पूर्णं मायां च यत् अपाश्रयम् यया सम्मोहितो जीवो आत्मानं त्रिगुणात्मकं परोपि मनुते अनर्थं तत्कृतं चाभिपद्यते। तो अब व्यासदेव जी भक्ति योग क्या है ये प्रस्तुत करने के लिए श्रीमद् भागवत का वर्णन करना आरंभ कर रहे हैं, क्योंकि देख रहे हैं कि हर जीव अनर्थों से अभिभूत हो गया है और इस जगत के हर प्रकार के इंद्रिय विषय में लगा हुआ है। करुणावश ऐसे अनर्थों को दूर करने के लिए व्यासदेव जी अब श्रीमद् भागवत वर्णा, वर्णन करना आरंभ करते हैं। अनर्थ उपशमं साक्षात भक्ति योगम अधोक्षजे लोकस्याजानतो विद्वांस चक्रे सात्वत संहितम। लोग नहीं जानते कि वास्तव में बहुमूल्य क्या है और तिलांजलि देने के योग्य क्या है, ये अंतर नहीं जानते। सरस्वती ठाकुर के पास एक बहुत बड़े स्कॉलर आए और कहने लगे, मैं आपसे दीक्षा लेना चाहता हूं। सरस्वती ठाकुर ने कहा, ठीक है, दीक्षा लेने है तो ठीक है, क्यों लेना चाहते हो? बोले, नहीं, कृष्ण की मैं भक्ति कर रहा हूँ। तो सरस्वती ठाकुर ने कहा, ठीक है, मैं देख रहा हूँ बहुत लंबी लंबी उनकी दाढ़ी थी। तो बोले, ठीक है, दाढ़ी वाड़ी निकाल के आ जाओ। तो बोले, अरे बाप रे, ये निकालूंगा तो कैसे होगा? बोले, इतनी लंबी है, छोटा तो करो। बोले, नहीं नहीं नहीं, मैं नहीं कर सकता, ये तो मेरा आइडेंटिटी है। सरस्वती ठाकुर बोले, भाई अब दीक्षा लेना हो तो कुछ तो परीक्षा लेनी होगी। बोले, नहीं, मैं बाद में सोच के आता हूँ। चले गए। उसी सप्ताह वो साइकिल चला रहे थे बेचारे, स्कूल टीचर, साइकिल से गिरे और उनकी दाढ़ी साइकिल के पहिए में अटक गई। चारों तरफ लोग घेर लिए, उनको उठाने का प्रयास किए, निकाल नहीं पा रहे थे। बोले, सर आपकी दाढ़ी जब तक काटेंगे नहीं निकाल नहीं सकते। वो बोले, दूसरा चारा नहीं, निकाल ही दो। तो वहीं पर हजाम को प्रस्तुत किया और तब जाकर उनको वहां से निकाला। सीधा निकलकर सरस्वती ठाकुर के पास आए, बोले, खुद ही निकाल देता तो अच्छा था, लेकिन इसको कहते हैं अनर्थ, अर्थात गोलोक के द्वार पर खड़े होकर जब हम कोई नोट दिखाएं और कहें कि इसके आधार पर आप हमको गोलोक में प्रवेश दो, अर्थात जैसे आप लोगों को याद होगा, घोषणा हुई कि अलग-अलग प्रकार के नोट के ऊपर पाबंदी। कौन-कौन सा नोट था वो? हाँ, 500 और 1000। तो एक दिन पहले वो 500 और 1000 अर्थ था, अनाउंसमेंट के अगले दिन वो हो गया अनर्थ।
जिसको दिखाने के बदले में कोई प्राप्त न हो वस्तु, उसको कहते हैं अनर्थ। इनवैलिड करेंसी का मतलब है अनर्थ। अर्थात काम, क्रोध, लोभ, मत्सर इत्यादि के आधार पर सोसाइटी के मैगजीन का फ्रंट कवर पे हम आ सकते हैं, लेकिन इनको लेकर हम गोलोक के द्वार पर खड़े होकर बोले मेरे पास बहुत काम है, बहुत क्रोध है, बहुत लोभ है, एंट्री दो, बोले चल रफा दो यहाँ से, भागो यहाँ से, प्रवेश निषेध है। इसलिए इसको कहा गया है अनर्थ। तो ये भागवत सुनने पर क्या होता है, इन अनर्थों से हम मुक्त होते हैं। यस्यां वै श्रूयमाणायां कृष्णे परमपुरुषे भक्तिरुत्पद्यते पुंसा शोकमोह भयापहा। ये भागवत सुनने पर शोक, मोह और भय से हम मुक्त हो सकते हैं। शोक बिकॉज ऑफ पास्ट, मोह इन द प्रेजेंट, भय इन द फ्यूचर। भविष्य, भूत और वर्तमान से उत्पन्न इन तीनों भावनाओं से हम मुक्त हो सकते हैं और अपने जीवन को परिवर्तित कर सकते हैं। एक गरीब व्यक्ति ज्योतिषी के पास जाकर कहता है कि ज्योतिषी जी, मैं अपने गरीबी से बहुत परेशान हूं, बताइए क्या करूं। ज्योतिषी उनका सब देखकर बोले, बेटा चालीस वर्ष की आयु तक तुम अपने गरीबी से परेशान रहोगे। तो बड़ा खुश हो गया, बोले अच्छा ज्योतिषी जी फिर चालीस साल के बाद क्या होगा? ज्योतिषी बोले उसके बाद गरीबी की आदत लग जाएगी। <laughs> तो हो सकता है हम विचार करें कि हर प्रकार के प्रयास से हम अपना जीवन परिवर्तित कर सकते हैं, लेकिन उसकी एक सीमा होती है। तो जब हम भागवत का श्रवण करते हैं, समझते हैं कि वास्तव में जीवन में सबसे अधिक प्राप्य संबंध है जीव का कृष्ण के साथ संबंध। इस जगत का कोई विषय या वस्तु या पद या स्थिति या संबंध प्राप्त हो अथवा न हो, हमारे कपोल में हो अथवा न हो, प्रभुपाद कहते थे कापाले नायको घी ठकठकाले होइबे की, कि अगर आपके माथा में घी नहीं लिखा है तो केवल बर्तन में चम्मच डालकर ठक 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 करने पर थोड़ी घी आ जाएगा। तो इसलिए चाहे कोई गरीब व्यक्ति हो, अमीर हो, स्वस्थ हो, अस्वस्थ हो, हर व्यक्ति अपने हृदय में अपूर्ण इच्छाओं को लेकर घूम रहा है।
ऐसा कोई व्यक्ति नहीं जिसकी अभिलाषाओं को पूर्ण किया जा सकता है, क्योंकि इच्छाएं अनंत हैं, इच्छा पूर्ण करने के साधन सीमित हैं। इसलिए शोक, मोह और भय अनिवार्य है। जब हम भागवत सुनते हैं तब समझते हैं कि वास्तव में जीव के लिए प्राप्य वस्तु, the most desirable object for the soul is Krishna, और वो केवल कथा श्रवण के माध्यम से ऑलरेडी अभी उपलब्ध हो गया। जब कथा प्रसारण हो रहा है, आप लोग कृष्ण को सुन रहे हो, कृष्ण को ध्यान में ले रहे हो, कृष्ण के साथ संबंध स्थापित कर रहे हो, कृष्ण हैं अभी इस कथा के रूप में, वो संतोष का कारण बनता है। इसलिए कहते हैं आत्मा रामश्च मुनयोः निर्ग्रंथा अपि उरुक्रमे कुर्वन्त्यहैतुकीं भक्तिं इत्थं भूतगुणो हरि हरेर्गुणाक्षिप्तमतीर भगवान बादरायणी अध्यगान महदाख्यानम नित्यं विष्णुजनप्रिय। तो कह रहे हैं कि देखिए, जो बड़े-बड़े आत्मा राम हैं, निर्विशेषवादी हैं, प्रायण मुनयो राजन निवृत्ता विधिसेधता नैर्गुण्यस्त रमन्ते स्म गुणानुकथने हरे, जो प्रकृति के तीन गुणों से परे हैं, ऐसे लोग भी भगवान की भक्ति को प्राप्त करके उसके प्रति आकृष्ट होते हैं। चैतन्य सेवा चैतन्य गाओ लव चैतन्य नाम, चैतन्य ये भक्ति करे से मोर प्राण। नाना शास्त्र आनि कोयला भक्ति ग्रंथ सार, मूढ़ अधम जनेरे तेहो थरिला निस्तार। प्रभुर आज्ञाय कोयला सब शास्त्र विचार, ब्रजेर निगूढ़ भक्ति कोरिला प्रचार। तो महाप्रभु ने रूप सनातन को इन सभी ग्रंथों का निचोड़ प्रस्तुत करने को कहा, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण के गुणों को जब हम सुनते हैं, उन गुणों को सुनकर हम आकृष्ट होते हैं। तो कृष्ण कथा में वो ऐसा कौन सा तत्व है जो सर्व आकर्षक है? वो है कृष्ण के गुण। What is that feature within the katha, within the leela, which is most attractive? It is Krishna's quality.
अगर कोई चंदन को देखता है तो चंदन में सबसे आकर्षक तत्व क्या है? उसका सुगंध घिसने पर प्रकट होता है, है कि नहीं? अगर कोई आपको खीर दे, उस खीर के अंदर सबसे आकर्षक तत्व क्या है? उसका मिठास, उसका स-, जब तक वो आपके जिह्वा को स्पर्श न करे आप उसका पूरा लाभ नहीं ले सकते। उसी प्रकार कृष्ण कथा में सबसे आकर्षक तत्व क्या है? कृष्ण कथा में सबसे आकर्षक तत्व है कृष्ण के गुणों के ऊपर चिंतन और मनन। अगर केवल चंदन को स्पर्श किया या खीर को केवल अपने आंखों के सामने देकर उसकी आरती उतारी तो उसका पूरा लाभ नहीं मिलता। उसी प्रकार केवल कथा को अगर इस कान से अंदर प्रविष्ट कराकर दूसरे कान से निकाला, लेकिन उस कथा के अंदर जो वास्तविक आस्वादन करने योग्य तत्व है उसके ऊपर चिंतन नहीं किया तो क्या किया? तो इसलिए यहाँ कहा गया है हरेर गुण आक्षिप्त मतिर, जो हमारे मति, जो अपने बुद्धि हमारे मन को आक्षिप्त करता है, आकर्षित करता है, वो क्या है? हरेर गुण, कृष्ण के गुण। The qualities of Krishna we need to meditate upon while hearing the katha. ये कथा केवल कृष्ण के गुणों का विज्ञापन है और कुछ नहीं। और अब इस हरि गुण को प्रस्तुत करने की प्रक्रिया आरंभ हो रही है अगले श्लोक से। कैसे कृष्ण ने पांडवों के साथ ऐसा प्रेम का आदान प्रदान किया। आप अपने जीवन में कोई स्नेहिल संबंध चाहते हो, प्रेम का संबंध चाहते हो, लेकिन कृष्ण से अधिक प्रेममयी दूसरा कोई व्यक्ति आपको प्राप्त नहीं होगा। संबंध स्थापित करना हो तो करोड़ों करोड़ों जन्मों में आपने कितने ही लोगों के साथ, कितने ही परिवारों में कितने ही संबंध स्थापित किए, कितने ही पदवियों को प्राप्त किया, कितने ही संपत्ति के साथ संबंध स्थापित किया, कितने सामाजिक लोगों के साथ संबंध स्थापित किया, कितने अनुभवों के साथ संबंध स्थापित किया, लेकिन इस दुर्लभ मानव जीवन में जब आपके श्वास वायु के कुछ पल रह गए हैं, भगवान श्री कृष्ण के साथ संबंध स्थापित कीजिए।
और कृष्ण के साथ आप संबंध स्थापित करोगे उनके गुणों को समझकर, उनके गुणों को विचार कीजिए और देखिए कैसे आपका जीवन परिवर्तित होता है। और इसलिए पांडवों के साथ कृष्ण ने जो संबंध स्थापित किया और उनके साथ जो आदान प्रदान किया, उससे कृष्ण के गुण जो प्रकट होते हैं उसको मनन करके सोचिए, क्या मैं भी कृष्ण के साथ संबंध स्थापित करूं तो कितना श्रेयस्कर होगा। तो अब वर्णन आ रहा है सप्तम स्कंद के तेरहवें श्लोक से कि कैसे कृष्ण पांडवों के साथ आदान प्रदान किए। कुरुक्षेत्र की रणभूमि में चौसठ करोड़ सैनिक मारे गए और सारे पांडव अब जीवित हैं। अब क्या दशा हुई, यहां वर्णन आया है। यदा मृधे कौरव सृंजयानां वीरेषु अथो वीरगतिं गतेषु वृकोदराविद्ध गदाभिमर्श भग्नोरुदण्डे धृतराष्ट्रपुत्रे भर्तुर्प्रियं द्रोणिरिति स्म पश्यन् कृष्णसुतानां स्वपतां शिरांसि उपाहरत् विप्रियमेव तस्य जुगुप्सितं कर्म विगर्हयन्ति। कौरवों ने और पांडवों ने युद्ध में एक दूसरे को मार काट कर दिया। वृकोदरा विद्ध गधाभिमर्श, भीमसेन ने अपने क्रोध को प्रकट करके हर एक कौरव जो भाई थे एक एक को नष्ट किया और दुर्योधन को भी समाप्त किया। भग्नोरुदंडे धृतराष्ट्र पुत्रे, न केवल भीमसेन ने इनका वध किया, भीमसेन ने उनके रक्त का भी पान किया। भीमसेन ने इतना भयावह रूप से उनकी मृत्यु की। भर्तुप्रियम द्रोणिर इति स्म पश्यन् कृष्ण सुतानाम स्वपताम शिरांसी। लेकिन जब पांडवों के पुत्र सुप्तावस्था में थे तो उनके अवस्था को देखकर अश्वत्थामा के मन में विचार आया कि मैं उनके साथ प्रतिकार करूं। अश्वत्थामा ने ठान ली कि मैं अपने पिता द्रोणाचार्य के वध का प्रतिकार करके रहूंगा, और अश्वत्थामा ने पांडव पुत्रों के ऊपर सुप्तावस्था में आक्रमण करके निर्मम रूप से उनकी हत्या की।
और उन पुत्रों के सर को लेकर वो दुर्योधन के सामने प्रस्तुत किए, ये सोचकर कि हमारे स्वामी प्रसन्न होंगे। वो वास्तव में अपने स्वामी भक्ति को प्रकट कर रहे थे, लेकिन दुर्योधन बड़े ही लज्जित हुए और दुत्कारते हुए कहा कि अश्वत्थामा, तुमको क्या लगा कि मैं इतना निर्लज हूं कि सोते हुए मासूम बच्चों का वध को देखकर क्षत्रिय होते हुए मैं उस पर गर्व करूंगा? धिक्कार है तुम पर। और अश्वत्थामा को उन्होंने बड़े बुरे भले शब्दों के साथ दुत्कार दिया। लेकिन सोचिए, पांडवों के जीवन में क्या घटी। जीवन पर्यंत उनके जीवन में एक से बढ़कर एक चुनौतियां और आपातकालीन परिस्थितियों का बवंडर चलता रहा, लेकिन पांडव भगवान श्री कृष्ण के स्नेह बंधन में बंधे रहे। कई बार जब हमारे जीवन में कोई दुर्घटना घटती है, आपातकालीन परिस्थिति आती है, कोई पराजय होता है, अपेक्षा के विपरीत जब कोई सदमा लगता है, हमारे मन में सर्वप्रथम प्रश्न का बुलबुला उठता है, ऐसा क्यों कृष्ण, ऐसा क्यों? और कभी-कभी मन इतना विचलित हो जाता है, हम इतने परेशान हो जाते हैं जब उत्तर नहीं मिलता, कल्पना करते हैं कि अगर कृष्ण हमारे सामने होते और कृष्ण से साक्षात प्रश्न पूछने का सौभाग्य मिलता तो पूरे आत्मविश्वास के साथ उत्तर से हो सकता है मैं शांत हो जाता। ऐसे हमारे मन की कल्पना है, इसलिए ये कथा आई है। भगवान वर्णन करना चाह रहे हैं, आप ये न सोचें कि मैं आपके जीवन के पल पल के प्रश्न का उत्तर देने के लिए उपस्थित नहीं हूं, इसलिए आप लोगों का दुर्भाग्य है। पांडवों के जीवन के पल पल में उनके प्रश्न का उत्तर देने के लिए मैं विद्यमान था, लेकिन फिर भी पांडवों के साथ कितनी दुर्घटनाएं घटी, लेकिन पांडवों ने एक बार भी मुझसे प्रश्न नहीं पूछा, ऐसा क्यों? इसीलिए भागवत की शुरुआत हो रही है पांडवों के स्नेह बंधन कथा से, क्योंकि जब तक पांडवों के चरित्र को नहीं समझेंगे, कृष्ण को नहीं समझेंगे, भागवत को नहीं समझेंगे। इसलिए भागवत में वर्णन किया है, रासलीला सुनना आसान है, लेकिन वो बहुत ऊंचा तत्व है। जब तक हम अनिश्चितता में भगवान श्री कृष्ण के करुणा के विषय में निश्चिंत न हो जाएं, तब तक हम भागवत के पन्नों में प्रवेश नहीं कर सकते।
तो इसलिए भगवान कह रहे हैं, ये न सोचिए मेरी अनुपस्थिति में ही अनिश्चितता होगी, मेरी साक्षात उपस्थिति में पांडवों के साथ भी निरंतर अनिश्चितता थी। There was constant uncertainty, calamity, unanswered questions. तो इसलिए यहां पर कह रहे हैं कि बड़े-बड़े क्षत्रियों ने एक दूसरे का विध्वंस किया, और ऐसा नहीं कि वहां पर उनके क्षत्रियता में कोई कमी थी, सारे क्षत्रिय थे, करोड़ों क्षत्रिय थे, उन लोगों का स्वधर्म, उनका स्वभाव पूरा निश्चित था, उसमें किसी प्रकार की कोई कमी नहीं थी। कभी-कभी लगता है कि हाँ, मेरा स्वभाव मुझे समझ में नहीं आया, मेरा स्वधर्म मुझे समझ में नहीं आया, इसलिए मैं परेशान हूं। लेकिन ये सभी क्षत्रिय पूरी तरह समझे हुए थे कि उनका स्वभाव क्या है, स्वधर्म क्या है। जैसे हमारे एक iskcon में भक्त हुए, वियतनाम के वॉर में उनको भेजा गया कॉलेज से, सिक्सटीज की बात है, जबरदस्ती भेजा गया, और बोले मेरे अंदर क्षत्रियता कुछ था ही नहीं, जबरदस्ती भेजा, मैं बंदूक देख के कांपता था। तो जिस समय वो वॉर में घुसे, गोलियां चलने लगी वियतनाम में, और उनके साथ जो उनका सोल्जर था उसको गोली लगी, वो गिर गया। वो जैसे ही गिरा, उन्होंने उनका डेड बॉडी उठाया, सोचा कि अगला गोली मुझे लगेगा। डेड बॉडी को अपने सामने रखा, बोला अगली गोली लगे तो इसी को लगे, ये तो पहले परलोक से धारे, दो चार और खा सकते हैं, लेकिन मेरा क्या होगा। तो उन्होंने इनका डेड बॉडी सामने रखकर अपना बचाव करते करते अपने कैंप में आए, और कैंप में आकर देखा कि ये व्यक्ति मरे नहीं थे, उनका मित्र जिंदा था। सेना ने इनको, मित्र को अपने जान पर खेलकर युद्ध भूमि से बचाने के लिए वीरता पदक दिया, वीरता पुरस्कार दे दिया। और बोले हमने कभी बताया नहीं कि किस परिस्थिति में बचा के लाया। एक हमारे दूसरे भक्त थे, बड़े क्षत्रिय प्रवृत्ति के थे, मतलब उनको छप्पन भोग रखो और झगड़ा का एक मौका दो तो झगड़ा ही लेंगे पहला। बोले वाले फीस्ट तो मिलता रहता, ये मौका बार बार नहीं मिलता। तो मैंने उसको कहा कि भैया इतना तुम पैशनेट हो, थोड़ा यात्रा करके आओ बद्रिका आश्रम में, बद्रीनाथ में जाकर थोड़ा दिमाग ठंडा हो जाएगा। तो उस समय वो iskcon वृंदावन के गुरुकुल के बच्चे जा रहे थे, तो वृंदावन से उनका टिकट कराया तो गए। मैंने कहा भागवत वागवत पढ़ना पूरा फर्स्ट कैंटो वगैरह लेके गए, तो उनके साथ उनका बुकिंग था, तो बैठ गए आगे जाकर और भागवत खोला। जैसे भागवत खोला, अचानक गुरुकुल का एक बच्चा आया, बोला अंकल अंकल एक कोई आदमी जबरदस्ती हमारे सीट पर बैठ रहा है, परेशान कर रहा है, झगड़ा कर रहा है। बोला भागवत को रखा, गया, दो चार झापड़ लगाया उस आदमी को, नीचे पटका उसको, लात वात मार के सीधा रेलवे पुलिस के पास पकड़ाया, पकड़ा कर पुलिस के पास पूरा केस दर्ज करा कर फिर चेन पुलिंग वगैरह करके गाड़ी को रोक कर फाइनल करने के बाद आया वापस, भागवत खोल के मेरे को फोन लगाया, बोला प्रभु मैं भागवत खोला था लेकिन बिना पूछे सेवा आ जाती है। <laughs> करे तो क्या करे। तो कई बार हो सकता है कि कई लोग विचार करें कि हाँ समस्या का कारण क्या था, उनके स्वधर्म में कोई समस्या नहीं थी, सारे क्षत्रिय थे, लेकिन स्वधर्म जानते हुए भी धर्म संकट में थे। और यहां पर पुत्र की हानि अर्थात कितना बड़ा शोक, पांडवों के सारे पुत्र को, पुत्रों को एक साथ अश्वत्थामा ने कैसे निर्मम रूप से हत्या की। अब द्रौपदी की अवस्था यहां पर बता रहे हैं। माता शिशूनां निधनं सुतानां निशम्य घोरं परितप्यमाना तदा रुदत् बाष्पकलाकुलाक्षी तां सांत्वयन् आह किरीटमाली। तो इन शिष्यों की माता द्रौपदी रो रही थी और वो सोच रही थी कि अब क्या होगा। तदारुदत बाष्प कलाकुलाक्षी, उनको रोते हुए देखकर भगवान श्री कृष्ण देख रहे थे अब अर्जुन क्या करेंगे। अर्जुन अर्थात जिनका नाम है किरीटमाली, उनको सांत्वना दे रहे हैं और सांत्वना देते हुए कहते हैं कि हे द्रौपदी, आप निश्चिंत रहो, जब तक मैं जाकर अश्वत्थामा का वध करके उसका सर काट कर आपके सामने प्रस्तुत नहीं करूंगा और उसके सर पर आप खड़े होकर अपना अवभृत स्नान नहीं करोगे, तब तक मैं शांति नहीं पाऊंगा। अर्थात अश्वत्थामा का वध करने का पूरा दृढ़ संकल्प कर लिए और अर्जुन अश्वत्थामा का पीछा करने लगे। भगवान श्री कृष्ण अर्जुन के साथ थे और अश्वत्थामा ने देखा कि अब अर्जुन मुझे मेरा वध करने ही वाला है, तो अश्वत्थामा भी परेशान हुआ और अश्वत्थामा के पास दूसरा कोई अवसर नहीं था, उनके पास ब्रह्मास्त्र था। अश्वत्थामा ने अर्जुन के ऊपर और कृष्ण के ऊपर एक साथ ब्रह्मास्त्र चला दिया।
अब सोचिए ब्रह्मास्त्र कितना भयावह अस्त्र है। ब्रह्मास्त्र तब चलाया जाता है जब बाकी सारे अस्त्र फेल हो जाएं। अश्वत्थामा की मूर्खता यह थी कि वो ब्रह्मास्त्र चलाना जानते थे, उसको खींचना नहीं जानते थे। लेकिन ऐसे अज्ञान में क्योंकि वो क्रोध और पागलपन से अभिभूत थे, उन्होंने चला दिया। अब व्यवस्था ये थी कि करे तो क्या करें। तो उस अस्त्र को आता हुआ देखकर यहां वर्णन आया है आगे के श्लोकों में। 21वें श्लोक को देखिए। ततः प्रादुष्कृतं तेज प्रचंडं सर्वतो दिशं प्राणापदम अभिप्रेक्ष्य विष्णुं जिष्णुर्उवाच। तो इस सेक्शन का नाम हमने दिया है anger and enmity has no end. क्रोध का कोई अंत नहीं है, क्रोध की कोई सीमा नहीं है, द्वेष की कोई सीमा नहीं है, शत्रुता की कोई सीमा नहीं है। इसलिए शत्रुता को शत्रुता के साथ नहीं काटा जा सकता। हाँ, प्रशासन के स्तर पर राज्य को संभालने के लिए कई बार वो सब करना पड़ता है, लेकिन महाभारत से भागवत में अंतर क्या है? भागवत में हृदय के अंदर परिवर्तन कैसे लाया जा सके इसका वर्णन है। महाभारत में समाज में परिवर्तन कैसे लाना है इसका वर्णन है। तो इसलिए श्रील प्रभुपाद जी ने iskcon की स्थापना की और iskcon में सर्वप्रथम उन्होंने श्रीमद् भागवत के ऊपर टीकाएं दी, महाभारत के ऊपर नहीं। क्यों? क्योंकि प्रभुपाद जी ने iskcon की स्थापना की व्यक्तिगत हृदय परिवर्तन का विचार करके, और वो व्यक्तिगत परिवर्तन की आधारशिला पर फिर प्रशासन के स्तर पर, राज्य के स्तर पर जो कुछ परिवर्तन करना हो वो एक दूसरा मुद्दा है। लेकिन iskcon का मूल कर्तव्य है हृदय परिवर्तन, और वो यहां पर वर्णन आ रहा है। तो इसलिए प्राणापदम अभिप्रेक्ष्य विष्णुम जिष्णुर उवाच। अर्जुन भयभीत हो गए। अर्जुन सोच रहे थे कि हम इस परिस्थिति में करें तो क्या करें। और यहां पर अश्वत्थामा का वर्णन आया है, द्विजात्मज, सन ऑफ अ ब्राह्मणा, अर्थात कहने के लिए ब्राह्मण थे लेकिन ब्राह्मण जैसे गुण नहीं थे, क्योंकि उनके हृदय में द्वेष और प्रतिकार की बड़ी भावना थी। तो इसलिए यहां पर विष्णुम जिष्णुर उवाच, अर्जुन के हृदय में क्या बीत रही थी अश्वत्थामा और अर्जुन के बीच कलह आरंभ हुआ तो अब तक महाभारत चल रहा था। महाभारत में एक ही परिचय आता है, शत्रुता का प्रतिकार शत्रुता के साथ, ईंट का जवाब पत्थर से, क्रोध का जवाब क्रोध से। लेकिन जैसे ही भागवत आरंभ हुआ, अब सप्तम अध्याय में यह परिचय आ रहा है, अब समय आ गया है द्वेष को प्रेम में परिवर्तित करने का, क्रोध को दूसरों के प्रति कृपा के रूप में परिवर्तित करने का। और यहां पर सामान्यतया अर्जुन तो उसको समाप्त करने के लिए तैयार ही थे, लेकिन अब समय आया है विचार करने का, चिंतन करने का। ये परिचय यहां पर आरंभ हो रहा है। इसलिए सातवें स्कंद में आप देखोगे कवर पर नरसिंहदेव हिरण्यकशिपु का चीरफाड़ कर रहे हैं, है कि नहीं? यस्त्वया मंद भाग्योक्तो मदन्यो जगदीश्वर क्वासौ यदि स सर्वत्र कस्मात् स्तंभेन दृश्यते। नरसिंहदेव ने देखा कि हिरण्यकशिपु का रवैया बदल नहीं रहा, समाप्त करो। लेकिन उनका पुत्र नोद्विग्न चित्तो व्यसनेषु निस्पृह श्रुतेषु दृष्टेषु गुणेषु अवस्तुदृक्। प्रहलाद, पिता और पुत्र में अंतर क्या था? प्रहलाद का हृदय शुद्ध था, परिवर्तित था। और इसलिए प्रभुपाद जी चाहते थे कि वैष्णव समाज में हम हृदय परिवर्तन पर बल दें, है ना। भक्ति वेदांत हॉस्पिटल में एक समय सर्जरी ऑपरेशन थिएटर में नरसिंहदेव का फोटो लगा हुआ था। एक पेशेंट का सर्जरी होने जा रहा था, उसकी दृष्टि अचानक गई नरसिंहदेव के चीर फाड़ करते हुए फोटो पे। वो देख के घबरा गया। पहली बार देखा था ऐसा दृश्य, विकराल दृश्य। देखकर डॉक्टर को पूछा, डॉक्टर ये है क्या, चल क्या रहा है? डॉक्टर भी अपने डिवोटी थे, प्रीचिंग करने का मौका नहीं छोड़ते हैं। तो उन्होंने कह दिया ये इतिहास का पहला सर्जरी है। तो पे, पेशेंट बोलता है, डॉक्टर हुआ क्या, सर्जरी का नतीजा क्या निकला? डॉक्टर बोले operation successful, patient liberated. <laughs> Surgery सफल हुआ हिरण्यकशिपु के लिए। लेकिन प्रभुपाद लिखते हैं हिरण्यकशिपु का अहंकार ऐसा था कि वो बोले यस्त्वया मंद भाग्यो तो मदन्यो जगदीश्वर, मुझे छोड़कर दूसरा कोई प्रतिभाशाली, शक्तिशाली, राजनैतिक दृष्टि से प्रभावी कैसे हो सकता है? मैं तो सबसे श्रेष्ठ हूं।
मिथ्या अहंकार का अंत, मिथ्या अहंकार का दमन, मिथ्या अहंकार का विनाश दिन में नहीं हो सकता, रात में नहीं हो सकता। मिथ्या अहंकार धरती पे समाप्त नहीं होता, मिथ्या अहंकार आसमान में समाप्त नहीं होता। मिथ्या अहंकार चौरासी लाख योनियों के किसी भी योनि के द्वारा समाप्त नहीं होता। मिथ्या अहंकार किसी प्रकार के अस्त्र शस्त्र के द्वारा समाप्त नहीं होता। उस मिथ्या अहंकार को समाप्त करने के लिए केवल कृष्ण तत्व ही लगता है, भक्ति तत्व ही लगता है। इसीलिए महाभारत के हाईवे पर भागवत एक एग्जिट मार रहा है। महाभारत का हाईवे पे क्या है? अगर कोई परिवर्तित न हो उसके हड्डी को परिवर्तित करो, हड्डी पसली तोड़ डालो, ये महाभारत। चलते चलते भागवत का जब एग्जिट आता है, बोले यार हड्डी पसली को रहने दो, हृदय के अनर्थों को परिवर्तित करो। इसलिए ये भागवत में पूरा आक्रोश और प्रतिकार वाला सीन है। ये पांच पुत्र मारे गए, द्रौपदी परेशान है, उनका पति जाज्वल्यमान शक्तिशाली अर्जुन धनुर्धर, कृष्ण भी उनके साथ, ब्रह्मास्त्र भी चल गया है। मतलब महाभयंकर एक और महाभारत की पूरी तैयारी है। लेकिन ऐसी अवस्था में अचानक ये भागवत प्रवेश कर गया है। इसलिए क्या होगा देखते हैं। अर्जुन उवाच कृष्ण कृष्ण महाबाहो भक्तानाम भयंकर त्वमेको दह्यमानानां अपवर्गोऽसि संसृतेः त्वमाद्य पुरुष साक्षात् ईश्वर प्रकृते पर मायां व्युदस्य चित्शक्त्या कैवल्ये स्थित आत्मनि। अर्जुन कृष्ण की स्तुति कर रहे हैं कि कृष्ण कृष्ण महाबाहो भक्तानाम अभयंकर, आप एकमात्र व्यक्ति हो जो भक्तों को अभयदान दे सकते हो। कृपा करके हमें इस ब्रह्मास्त्र के तेज से बचाइए प्रभु। और तुम आद्य पुरुष साक्षात, आप ही आप एक ऐसे व्यक्ति हो जो इस प्रकृति से परे हो। आप माया के इस प्रभाव से हमें बचाइए हे प्रभु। इस प्रकार अर्जुन भगवान श्री कृष्ण के सामने नतमस्तक होते हैं। प्रभुपाद जी बड़ा सुंदर तात्पर्य कहते हैं, अपवर्गों सी संस्मृति, इस संस्मृति से अपवर्ग का अर्थ क्या होता है?
अर्थात वैष्णवों का आशीर्वाद, गुरु की शिक्षा। जब तक हमें गुरु की वाणी नहीं प्राप्त होगी तब तक हम इस भव सागर से बच नहीं सकते। Without Vaishnava's guidance we can not be released from samsriti samsara. तो अपवर्गोसी संसृते का तात्पर्य प्रभुपाद कहते हैं संसार दावा नलिड लोका त्राणाय कारुण्य घनागन प्राप्तस्य कल्याण गुणार्णवस्य वंदे गुरो श्री चरणारविंदम। ऐसे शिक्षा दीक्षा पथ प्रदर्शक गुरुओं के आशीर्वाद से, कृपा से हम लोग इस संसृति से बच सकते हैं। हमारे शिक्षाष्टकम प्रभु बहुत साल पहले एक कॉलेज, एक कॉर्पोरेट प्रोग्राम कर रहे थे, तो उसके पहले उनका एक लैपटॉप खोले, वो उनका कुछ प्रेजेंटेशन था। तो लैपटॉप के स्क्रीन पर हाँ, राधानाथ महाराज का फोटो था। तो जैसे वो स्क्रीन पे आया, पहला वो फोटो उसी महाराज का आया। तो जो ऑर्गेनाइजर थे वहाँ के एक मैनेजर बोले, अरे nice photo, who is this, who is this screen saver, who is this on the screen saver? तो शिक्षाष्टक प्रभु बोले, he is my life saver. <laughs> उन्होंने हमारा जीवन बचा लिया। तो इसलिए प्रभुपाद जी कहते हैं कि चाहे इस जीवन में कितने भी कठिनाइयां क्यों न हो, वैष्णव समाज समुदाय हमें क्या देता है? ऐसे वर्तमान परेशानी के बीच में आशा की किरण। Don't think problems will go away, but your ability to cope with problems will change. वैष्णव समाज का ये कारण, ये मूल कर्तव्य है, आशा जागृत करना, to create hope. Prabhupada ji Mexico में थे, एक सर उनका सेक्रेटरी उनका मालिश कर रहा था, मसाज कर रहा था, बहुत सारे मच्छर काट रहे थे। तो सर्वेंट प्रभुपाद को देख के बोलता है, प्रभुपाद जी मैं देख रहा हूं कि मच्छर मुझे काट रहे हैं लेकिन आपको नहीं काट रहे। The, the mosquitoes are not biting you because you are a pure devotee. Prabhupada ने कहा, maybe, but in Calcutta they don't make any distinction. फिर प्रभुपाद कलकत्ता में थे, अल्बर्ट रोड में लेक्चर के लिए बैठे, ऊपर बहुत सारे मच्छर घूमने लगे। बहुत प्रयास किया उनको भगाने का लेकिन गए नहीं। फिर प्रभुपाद व्यासासन से नीचे उठ के बैठे। फिर प्रभुपाद ने कहा, just see, mosquitoes have dethroned me.
इस जगत में आधिदैविक, आदि भौतिक ये सारे क्लेश चलते रहेंगे, इनसे हम बच नहीं सकते। लेकिन अपने हृदय के अंदर जो संघर्ष चल रहा है उस पर विजय प्राप्त करने के लिए कृष्ण भक्ति का ज्ञान हमें दिया गया है। प्रभुपाद जी एम्स्टर्डम में डीटी इंस्टॉलेशन करवा रहे थे, सब नए नए लोग थे, किसी को कुछ मालूम ही नहीं। प्रभुपाद बोले फल कहाँ है, वेयर आर द फ्रूट्स? किसी ने कहा ओ we used it in fruit salad. तो प्रभुपाद चिल्ला रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, अंदर खटखट आवाज हो रही है, अंदर जाके चिल्लाए। फिर प्रभुपाद बाहर निकले, बैठ के चिल्ला रहे, which rascal is responsible, which rascal. तो प्रभुपाद के पीछे एक हिप्पी बैठा था, वो प्रभुपाद को पीछे से ऐसे ऐसे करता है। प्रभुपाद मुड़े, वो हिप्पी प्रभुपाद को एक माला देता है, बोलता है don't be angry, chant Hare Krishna. <laughs> Philosophy बराबर समझ लिया, गलत व्यक्ति को सुनाया। तो जो हृदय के अनर्थ को दूर करना हो, वो क्षमता, वो शक्ति यहाँ प्राप्त होती है। और अब हम देखते हैं कि कैसे अर्जुन धनुर्धर हैं, किरीट माली हैं, इन सब शब्दों का प्रयोग हुआ है पहले, लेकिन अर्जुन ऐसी परिस्थिति में उनकी प्रतिक्रिया क्या होती है, आगे वर्णन आ रहा है। अर्जुन कहते हैं 26वें श्लोक में, किम इदं स्वित् कुतो वेति देव देव न वेद्म्यहम् सर्वतो मुखमायाति तेज परम दारुणम। ये है क्या? मैं समझ में नहीं, मैं समझ नहीं रहा हूं। देव देव न वेदमी, मैं नहीं समझ पा रहा हूं। हे कृष्ण, ये इतना भयंकर तेज जो चारों दिशाओं से हमारे ऊपर हावी हो गया है, वो क्या है? सर्वतो मुखम आया थी तेज परम दारुणम। मुझे समझने का प्रयास करना है, मैं समझ नहीं पा रहा हूं। कृपा करके मेरा संरक्षण कीजिए, आप ही मुझे बचा सकते हो। अर्थात अर्जुन इतने बड़े धनुर्धर होते हुए ऐसी अवस्था में भी भ्रमित हो गए। अर्थात जिस क्षेत्र में हम बड़े निपुण हों, पारंगत हों, श्रेष्ठ हों, एक्सपर्ट हों, स्किल्ड हों, इतिहास में सफल हों, हर प्रकार के अनुकूल परिस्थिति रखते हुए भी जीवन में कई ऐसे मोड़ आएंगे जिसमें वो सारे अस्त्र शस्त्र रखते हुए भी हम भ्रमित हो जाएंगे कि इस समय, इस क्षण मुझे क्या निर्णय लेना चाहिए। Decision making paralysis.
तो अर्जुन के साथ वही हुआ। जानते थे ये अस्त्र चला है, लेकिन अभी मुझे करना क्या है। कृष्ण के सामने प्रस्तुत करते हैं निवेदन विनम्रता पूर्वक। श्री भगवान उवाच वेत्थेदं द्रोणपुत्रस्य ब्राह्मणास्त्रं प्रदर्शितं नैवासौ वेद संहारं प्राणबाध उपस्थिते। तो भगवान कहते हैं कि अर्जुन, ये अश्वत्थामा के द्वारा भेजा गया ब्रह्मास्त्र है और कुछ नहीं। कृपा करके इस अस्त्र को प्रतिकार करने के लिए आप भी ब्रह्मास्त्र चलाओ और आप अपना ब्रह्मास्त्र चलाकर उसके भी ब्रह्मास्त्र को खींचो, नहीं तो ब्रह्मांड का विध्वंस हो जाएगा। लोक कल्याण हेतु आप तुरंत ब्रह्मास्त्र को चलाओ। इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण के निवेदन करने पर अर्जुन ब्रह्मास्त्र चलाते हैं और दोनों ब्रह्मास्त्रों को खींचकर अर्जुन अपने पास रखते हैं। भागकर अश्वत्थामा को बलपूर्वक हस्तगत करते हैं और अश्वत्थामा को कृष्ण के सामने प्रस्तुत करते हैं। भगवान श्री कृष्ण के सामने अर्जुन ये प्रश्न रखते हैं कि अब इस अश्वत्थामा के साथ क्या किया जाए, क्या इसको दंड दिया जाए या इसको क्षमा किया जाए, इसके साथ कैसा न्याय हो, इसका निर्णय कीजिए। और ये श्रीमद् भागवत का बड़ा महत्वपूर्ण चर्चा का विषय है। तो इसलिए दूसरे स्कंद का एक श्लोक मैंने यहाँ पर वर्णन किया है। तस्मात् भारत सर्वात्मा भगवान ईश्वरो हरि श्रोतव्य कीर्तितव्यश्च स्मर्तव्यश्च इच्छता भयम। तो कई अनिश्चितताओं में हम लोग समझ नहीं पाते करना क्या है, और कई बार लगता है प्रश्न पूछने वाला मिलेगा जो उत्तर दे, प्रॉब्लम सॉल्व्ड। कुंभ मेला में प्रभुपाद जी थे, तमाल कृष्ण महाराज भागे भागे आए प्रभुपाद के पास। प्रभुपाद जी बहुत बड़ा कलह चल रहा है। प्रभुपाद बोले क्या हो गया? तमाल कृष्ण महाराज बोले मधुद्विष प्रभु कह रहे हैं कि कृष्ण और बलराम में अंतर यह है कि कृष्ण काले हैं, बलराम जी गोरे हैं। प्रभुपाद ने कहा हाँ, ही इज राइट। तमाल कृष्ण महाराज ने कहा but Yamuna Devi she is saying the difference between Krishna and Balram is only Krishna enjoy with Radha Rani, not Balram. Prabhupada ने कहा शी इज राइट। तो तमाल कृष्ण महाराज ने कहा Prabhupada both are saying two different things, how can both be right? Prabhupada ने कहा यू आर राइट। <laughs> तो बोले Prabhupada ji what is the right answer? Prabhupada ने कहा यू डिसाइड। फिर प्रभुपाद ने कहा they call me Prabhupada but treat me like problem pad, कि कोई भी प्रॉब्लम हो प्रस्तुत हो जाओ और प्रश्न पूछो, उत्तर मिलेगा। ऐसा नहीं। तो यहां पर कृष्ण कह रहे हैं अर्जुन के सामने मैं खड़ा हूं, लेकिन मैं उत्तर नहीं देने वाला हूं। अर्थात जब तक व्यक्ति इस बात को ना समझ जाए, भागवत को नहीं समझ सकता। कि भागवत को समझने के लिए हमें भगवान श्री कृष्ण के साथ हृदय के अंदर एक संपर्क स्थापित करना होगा। और जब हम कृष्ण को संतुष्ट करेंगे, कृष्ण हमको निर्णय लेने की शक्ति प्रदान करेंगे। इसलिए यहां कहा गया है श्रोतव्य कीर्तितव्यश्च स्मर्तव्यश्च इच्छता अभयम। और यहां पर अब वर्णन आ रहा है छठे टॉपिक में कि Krishna and Bhima promote justice. तो कृष्ण कहते हैं अर्जुन को अश्वत्थामा का वध करो, क्योंकि अश्वत्थामा ने मासूम बच्चों की हत्या की और क्षत्रिय को चाहिए कि ऐसे युद्ध न करे। क्षत्रिय के युद्ध के नियम का उल्लंघन किया है, इसलिए वध करने के योग्य है। तथाकथित ब्राह्मण है, लेकिन ब्राह्मण के नियमों का पालन नहीं किया है, ये वध के योग्य है, समाप्त करो इसको। भीमसेन भी कहते हैं, भीमसेन को तो बोलने की जरूरत ही नहीं, उनका राय क्या है, उनकी मत क्या है, पूछने की आवश्यकता नहीं, वो तो हमेशा गदा लेके तैयार ही है। तो ऐसी अवस्था में अब किसी को लगेगा कि भगवान श्री कृष्ण जब कह रहे हैं अर्जुन को मारो, तो कृष्ण तो उठा के मार ही देंगे। लेकिन यहां वर्णन आ रहा है सैंतीसवें श्लोक में, स्वप्राणान्यः परप्राणैः प्रपुष्णात्यग्रिणखलः तद्वधस्तस्य हि श्रेयो यद्दोषाद्याति अधः पुमान्। तो कृष्ण निर्णय दे रहे हैं कि भैया ऐसा खल को समाप्त करना ही श्रेयस्कर है, इसको छोड़ो मत, इसको जीवन दान मत दो, इसको समाप्त करो। तो भगवान श्री कृष्ण का यह निर्णय है, ये उनका निष्कर्ष है। लेकिन अगले श्लोक में वास्तव में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन की परीक्षा ले रहे हैं। Krishna is testing Arjuna's understanding. तो ये फोर्टियथ वर्स बहुत महत्वपूर्ण है। एवं परीक्षता धर्मम पार्थ कृष्णेन चोदित नैच्छद हन्तुं गुरुसुतम यद्यप आत्महनम महान। एवं परीक्षता धर्मम, ये अर्जुन की परीक्षा हो रही है। उसी प्रकार हम सबकी भी परीक्षा होगी। प्रभुपाद जी तात्पर्य में लिखते हैं, अर्जुन के भक्ति के विषय में कोई प्रश्न चिन्ह नहीं। भगवान श्री कृष्ण के मन में अर्जुन के प्रामाणिकता के विषय में भी कोई प्रश्न चिन्ह नहीं। अर्जुन का भक्ति का इतिहास भी निष्कलंक है। लेकिन चाहे व्यक्ति कितना भी शुद्ध, प्रगतिशील, पारंगत क्यों न हो, भगवान का अधिकार बनता है कि वो उसके भक्ति के जीवन में बारंबार परीक्षा देते रहेंगे। भगवान का काम है परीक्षा देना और भक्त का काम है उस परीक्षा में उत्तीर्ण होना। एवं परीक्षता धर्मम, वो धर्म अर्जुन ने समझा है अथवा नहीं, उसकी परीक्षा यहां पर चल रही है। तो इसलिए प्रभुपाद जी कहते हैं, हम सभी के जीवन में भक्ति के मार्ग पर परीक्षाएं होंगी, जैसे कृष्ण ने अर्जुन को दिया। लेकिन कैसे आप उस परीक्षा में निर्णय लेते हो, उस निर्णय को देखकर कृष्ण फिर आपको हृदय के अंदर से उचित राय देंगे, आपकी बुद्धि प्रज्वलित करेंगे, आप उत्तीर्ण हो जाओगे। तो एक बार दुर्योधन चले गए सहदेव के पास। अच्छा, पांच पांडव में बाकी पांडव तो प्रसिद्ध हैं, लेकिन हो सकता है आप लोग जानते नहीं सहदेव किसके लिए प्रसिद्ध थे। सहदेव ज्योतिष के लिए प्रसिद्ध थे, बड़े ज्योतिषी थे। तो दुर्योधन आके बोलते सहदेव को, क्या आप मुझे बता सकते हो क्या कि ऐसा क्या करने पर कौरव लोग विजयी होंगे? तो ज्योतिषी होने के नाते सहदेव बोल सकते थे, भैया पागल हो क्या, मेरे से पूछ रहे हो, अपना ही पराजय मैं लिख दूं क्या? लेकिन ये जमाना दूसरा था, द्वापर युग था, नियम भी कुछ और चलते थे। तो तुरंत सहदेव कहते हैं, आप अमावस के दिन कालबलि यज्ञ संपन्न करो, जो अमावस के दिन कालबलि यज्ञ संपन्न करेगा विजय निश्चित है। तो दुर्योधन बड़े प्रसन्न हो गए।
सहदेव चले गए, कृष्ण बेचैन हो गए, कृष्ण को नींद नहीं आ रही। कृष्ण तुरंत जागे और कृष्ण ब्राह्मणों को एकत्रित किया अगले दिन सुबह, और वो अमावस के एक दिन पहले का दिन था। सारे ब्राह्मणों को लेकर पितरों को तर्पण करने लगे। सारे ब्राह्मण बोले कृष्ण को, अरे पितरों का तर्पण तो अमावस के दिन होता है, अमावस के एक दिन पहले क्यों कर रहे हो कृष्ण? किसी दूसरे ब्राह्मण ने कहा, अरे कृष्ण है, कुछ भी कर सकते हैं। तीसरे ब्राह्मण ने कहा, दक्षिणा तो मिलेगा ना, क्या फर्क पड़ता है, अमावस अमावस बाद में देखते हैं। यज्ञ चल रहा था, सारा संतोष करने की क्रियाएं चल रही थी, तर्पण चल रहा था। ऊपर दो लोग भ्रमित थे, सूर्य और चंद्र। चंद्र ने सूर्य को पूछा, अरे सूर्य अमावस कब है? सूर्य बोलता है, मेरे कैलकुलेशन के हिसाब से तो कल है। तो चंद्र बोलते हैं, क्या कृष्ण को कुछ भ्रम हो गया क्या? सूर्य बोले, बिजी रहते हैं, कभी-कभी मिस्टेक कर देते होंगे, अपन जाके उनको समझाते हैं जाए। सूर्य और चंद्र नीचे उतरे, कृष्ण को बोले, प्रभु थोड़ा बगल में आइए, एक गोपनीय बात बतानी है, सबके सामने लज्जा आ रही है बताने। कृष्ण बगल में आ गए। सूर्य और चंद्र बोले, प्रभु आप ये पितरों का तर्पण कर रहे हो, अमावस के दिन होता है। अमावस आज नहीं है, कल है। कृष्ण का बेटा, जब सूर्य और चंद्र लाइन में खड़े रहो, अमावस वो होता है, सामने मेरे खड़े हो आप, आज ही अमावस है और क्या है। तो तुरंत पांडवों को बुलाया, कृष्ण ने बोला अभी यज्ञ कर डालो। पांडवों ने उसी दिन उसी समय जब सूर्य और चंद्र थे यज्ञ कर दिया। दुर्योधन कैलेंडर के हिसाब से अगले दिन किया, लेकिन समझा नहीं कृष्ण ने षड्यंत्र रचकर पूरा परिणाम ही परिवर्तित कर दिया था। तो इसलिए यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण निरंतर भक्तों की सहायता करने के लिए तैयार हैं, कभी प्रत्यक्ष रूप में, लेकिन दूसरे समय परोक्ष रूप में आपके मस्तिष्क को जागृत करके, by activating your decision making. मत्तः स्मृतिर ज्ञानम अपोहनम च। Krishna gives remembrance, Krishna gives forgetfulness. तो इस संपूर्ण कथा में भगवान कह रहे हैं कि भैया पांडवों के लिए तो मैं डायरेक्ट उपस्थित था, आप सभी कलयुग में भक्ति कर रहे हो, मैं आपके बीच नहीं हूं, लेकिन आप इस कथा से समझो कि मैं रहते हुए भी अर्जुन ने अपने हृदय के अंदर से अपने डिसीजन मेकिंग को जागृत किया, वैसे आप भी करो। कैसे? वैष्णवों को संतुष्ट करो, वैष्णवों का आशीर्वाद प्राप्त करो। जब वैष्णव आशीर्वाद देंगे तो आपकी बुद्धि जागृत होगी।
और जटिल से जटिल परिस्थिति में सही निर्णय कैसे लेना है, ये मस्तिष्क जागृत करने का विज्ञान आपको मैं बता रहा हूं। तो इसलिए यहां पर आगे नेक्स्ट आता है Draupadi and Yudhishthir promote mercy. Draupadi कह रहे हैं क्षमा करो। द्रौपदी कहती है गुरु का पुत्र है, ब्राह्मण का पुत्र है, वास्तव में ये क्षमा के योग्य है, इनकी माता रोएगी, मैं नहीं चाहती कि मैं जैसे दुखी हूं इनकी माता दुखी हो, केवल प्रतिकार से थोड़ी ये पूर्ण होने वाला है, मैं तो दुखी हो गई लेकिन कृपी को क्यों दुखी करें, ये ठीक नहीं है। महात्माओं का गुण बनता है कि क्षमा करें। युधिष्ठिर महाराज इसको सुनकर तुरंत तैयार हो जाते, बोलते बिल्कुल सत्य वचन का है, क्षमा करना चाहिए। इतना जो कुछ भी हमने प्राप्त किया है द्रोणाचार्य की कृपा से प्राप्त किया है, द्रोणाचार्य के पुत्र को, ब्राह्मण को समाप्त करना ठीक नहीं। तो बस पांडवों में दो गुट बन गए, भीम और कृष्ण, ये एक और, युधिष्ठिर और द्रौपदी एक और। देखते ही देखते सामने मतभेद सिद्ध हो गया। तो इसलिए श्रीमद् भागवत की शुरुआत कैसे होती है? मतभेद से। Shrimad Bhagavat begins with difference of opinion between Vaishnavas. कौरवों का मतभेद नहीं है, पांडवों में मतभेद है। इसलिए भगवान बताना चाह रहे हैं, जब तक हम भौतिक स्तर पर, सामान्य धार्मिक स्तर पर जितने मतभेद होंगे उसका समन्वय करना नहीं सीखेंगे, तब तक हम भागवत को नहीं समझ सकते। इसलिए सातवें अध्याय में भी यह कथा दे दी कि इस कथा के आगे ही भागवत में आपको एंट्री मिलेगा, क्योंकि इस जगत में हर व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से भिन्न है। No two people are alike, no two opinions will be alike. Difference of opinion is present everywhere. But if you do not learn the technique of overcoming those differences, you cannot understand the conclusion of Bhagavat. इसलिए भागवत का निष्कर्ष प्रस्तुत करते हुए यहां वर्णन कर रहे हैं कि कैसे अर्जुन को भगवान श्री कृष्ण ने अब प्रेरित किया। 49th वाला वर्स देखिए। Krishna supplies discrimination not decision. धर्म्यम न्यायं सकरुणम निर्व्यलीकं समं महत् राजा धर्म सुतो राज्ञा प्रत्यनंदत्वचो द्विजा। तो कृष्ण कह रहे हैं कि भैया द्रौपदी ने जो कहा है धर्म के अनुसार है, न्याय के अनुसार है, करुणा के अनुसार है, निर्व्यलीक अर्थात निष्कपट भाव से है, समम महत दूसरों के प्रति संभाव व्यक्त किया है, महात्माओं जैसे वाणी है, सही कहा है। करना है तो क्या करना है अर्जुन, आप विचार तो करो। अब नकुल और सहदेव वो भी एक और थे, ये भी दूसरी ओर थे। अब ये भयंकर मतभेद जब चल रहा है तो कृष्ण अर्जुन को कहते हैं कि देखो अर्जुन, धर्मानुसार धर्म के एक पक्ष की ओर देखा जाए, अश्वत्थामा ने जो किया बड़ा भयंकर पाप है, ऐसे पाप को दंड देना उचित है, उसका वध करना उचित है, उसको समाप्त करना ठीक है। दूसरे दृष्टिकोण से ब्राह्मण है, गुरु का पुत्र है, और हम क्षत्रिय होने के नाते ब्राह्मणों का कोप भाजन नहीं कर सकते, क्षमा करना भी उचित है। तो दोनों पक्ष हैं अर्जुन, आप विचार करो क्या करना है। तो सोचिए, जो कृष्ण अर्जुन के सामने खड़े हैं डायरेक्ट डिसीजन नहीं दे रहे। इसलिए हम भक्ति कर रहे हैं क्या पाने के लिए? कृष्ण की कृपा पाने के लिए, जिससे हमारी मस्तिष्क जागृत हो, सही समय पर क्या करना हो वो जागृत होगा, तब हम निर्णय स्वयं ले सकते हैं। तो कृष्ण कह रहे हैं you can not take decision for anybody else. Krishna सामने खड़े हैं अर्जुन के लिए, अर्जुन के लिए डिसीजन नहीं ले रहे, अर्जुन को प्रेरणा दे रहे हैं। तो अब फिफ्टी फिफ्थ श्लोक बड़ा आवश्यक है समझना। और कहते हैं अर्जुन सहसाज्ञाय हरेर्हार्दम अथासिना मणिं जहार मूर्धन्यं द्विजस्य सह मूर्धजम। अर्जुन सहसा आज्ञाय, कृष्ण ने आज्ञा दी ऐसा करो। हरेर हार्दम आग-, आज्ञाय अर्थात नहीं, आज्ञाय का यहां पे अर्थ है तुरंत जानना। अर्जुन समझ गए, क्या समझ गए? हरेर हार्दम, हरि के हृदय को समझ गए, हरि के हृदय में वास्तव में क्या है वो समझ गए। He understood Krishna's heart.
And that is the essence of Bhagavatam. Bhagavatam helps you understand Krishna's heart. तो इसलिए हरेर हार्दम अथासिना, अर्जुन ने कृष्ण के हृदय को समझकर अपना तलवार उठाया और तलवार उठाकर समझ गए कि कृष्ण चाहते हैं कि अश्वत्थामा का दंड भी हो और जान भी बचे, अश्वत्थामा को दंडित भी किया जाए लेकिन उसका प्राण न लिया जाए। तो दोनों को कैसे बैलेंस किया जाए, दोनों में समन्वय कैसे करो, तो उसकी जो मणि थी उस मणि को ले लिया, अपमानित कर दिया और इतने बड़े योद्धा के लिए इतना भयंकर अपमानजनक व्यवहार मृत्यु के तुल्य था। So Arjuna simultaneously killed him and spared him. तो अर्जुन ने दोनों पक्ष के भावनाओं को मन में रखते हुए अश्वत्थामा को समाप्त भी किया, दंडित भी किया और क्षमा भी कर दिया। अर्थात भगवान श्री कृष्ण के पांडवों के साथ स्नेह बंधन का मूल मर्म क्या है? समन्वय। How to harmonise multiple contradictions. और वो कैसे हो सकता है? जब हम अपने वर्तमान चेतना से उठकर कृष्ण की दृष्टि से जब हम देखेंगे तब हमको सब कुछ स्पष्ट दिखेगा। और ये श्रीमद् भागवत एक ऐसा वायु विमान है जो आपकी चेतना को एक उच्च कोटि के स्तर पर आसमान पर ले जाकर धरती के सभी वस्तुओं को दिखाएगा। और जब आसमान की चोटियों से, ऊंचाइयों से जब हम धरती को देखते हैं तो बड़ा स्काईस्क्रेपर क्या और छोटा सा बिल्डिंग क्या, सब एक जैसा ही दिखता है। उठना है, चेतना को उठाना है। और जब हम चेतना को उठाएंगे निस्वार्थ सेवा भाव के आधार पर, तब जाकर हम इस जगत के बड़े जटिल परिस्थितियों से बच सकते हैं, मुक्त हो सकते हैं। इसलिए कृष्ण पांडवों के प्रति अपना वास्तविक स्नेह बंधन इस अध्याय में प्रस्तुत कर रहे हैं कि हाँ, महाभारत में समाज को परिवर्तित करो, प्रतिकार का उत्तर प्रतिकार से करो, ईंट का जवाब पत्थर से करो, लेकिन अगर भागवत के हाईवे पे प्रवेश किए हो तो भागवत में केवल एक ही भाषा चलती है, प्रेम की भाषा। विष को घोलना हो तो अमृत से, यह है भागवत। इसलिए अर्जुन और उनके परिवार के सामने जीवन की सबसे बड़ी आपातकालीन परिस्थिति आई है, जब वास्तव में अर्जुन और सभी पांडवों को प्रतिकार की ज्वालामुखी प्रज्वलित करनी है, तब जाकर कृष्ण आके उनको ठंडा कर रहे हैं। कृष्ण कह रहे हैं मारो, लेकिन अर्जुन समझ गए कि नहीं, BHAGAVAD KATHA आरंभ हो गई है और अब हृदय परिवर्तन करने का समय आ गया है। तब जाकर अर्जुन अपने आप को वशीभूत करके दोनों पक्ष से, दोनों पक्ष को संतुष्ट करते हुए ये निर्णय देते हैं। तो ये प्रथम दिन का आज की चर्चा का विषय था, पांडव स्नेह बंधन। और जब हम अपने जीवन में इस श्रीमद् भागवत के ज्ञान को उतारेंगे, हम वास्तव में हर परिस्थिति में सही निर्णय ले पाएंगे भगवान श्री कृष्ण की कृपा से। ये हम श्रील प्रभुपाद जी और राधा गोपीनाथ जी से प्रार्थना करते हैं कि हम वैष्णवों की ऐसी सेवा करते रहें, उनका आशीर्वाद हम पर बना रहे, जिससे विभिन्न प्रकार के विपरीत परिस्थितियों के बीच, विरोधाभास के बीच भी हम सही हल ढूंढ सकें। और ये वास्तव में वैष्णवता का मूल सूत्र है, मूल केंद्र है। बहुत बहुत धन्यवाद। Hare Krishna.